Hello everyone, welcome to the class guys, this is me Abhishek Sahu. आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं क्लास 11 Physics का chapter 13 kinetic theory of gases in just one shot. Trust me guys, trust me, हर बार की तरह आपको इस चैप्टर में भी भरपूर आनंद और मजा आने वाला है। जब आप इस वीडियो के अंत में पहुंचेंगे तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर से लिख करके जाएंगे, सर ये चैप्टर इतना आसान था, मुझे नहीं पता था। लेकिन मुझे पता है क्योंकि मैं आपको इस तरीके से इस चैप्टर को समझाने वाला हूं कि आप बस आप बस इस चैप्टर में खो जाएंगे और आप अपने एग्जाम में धमाल मचा करके आने वाले हैं। देखो, अगर आप इस चैप्टर के आसान ईजीएस्ट Oneshot नोट्स को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको हमारा और आपका Telegram channel Abhishek Sahu sir physics को ज्वाइन कर लेना है। इस चैनल की जो लिंक है ये मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, लेकिन लिंक अगर काम नहीं करती है तो आपको टेलीग्राम पर जाकर के नाम से सर्च कर लेना है Abhishek Sahu सर Physics, और उसमें आपको फाइल सेक्शन के अंदर ये सभी नोट्स इस 11th class के डाउनलोड हो जाएंगे, मतलब मिल जाएंगे, डाउनलोड कर लेना। क्लियर है? तो तसल्ली के साथ बैठो, इस एक घंटे में, इस दो घंटों में आपको इस चैप्टर की पूरी फील मिलने वाली है। घबराना नहीं, पेपर यहीं से आएगा आपका, टेंशन मत लो। क्लियर है? चलो, तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे Kinetic theory of Gases ये एक्चुअल में है क्या। तो इस चैप्टर में हम पढ़ते हैं कि गैस के मॉलिक्यूल्स या सिंपल मॉलिक्यूल्स किस तरीके से एक्ट कर रहे हैं, किस तरीके से बिहेव करते हैं, क्या इनकी प्रॉपर्टीज हैं, प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर बढ़ाने से जो गैस है उसके मॉलिक्यूल्स में क्या चेंजेस आते हैं, हाँ, क्या उनकी वेरियस प्रॉपर्टीज हैं। सवाल यह आता है कि सर इस चैप्टर में हम सिर्फ Kinetic theory of Gases ही क्यों पढ़ रहे हैं, हाँ, तो Kinetic theory of solids क्यों नहीं बना, Kinetic theory of liquid क्यों नहीं बना? तो आंसर इसका यह है कि सर एक्चुअल में देखो क्या होता है कि सॉलिड और लिक्विड के जो जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो होते तो गैस के जैसे ही हैं, लेकिन इनके मॉलिक्यूल्स के बीच में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स बहुत बहुत ज्यादा होने के कारण से इनके मॉलिक्यूल बहुत बहुत पास में होते हैं। हाँ, तो इनका जो मोशन है वो भी बहुत नहीं हो पाता। हाँ, तो हमें अगर स्टडी करनी है तो मॉलिक्यूल्स बहुत पास पास में छोटे छोटे से, तो हम नहीं अच्छे से स्टडी कर पाएंगे। हाँ, तो मॉलिक्यूल जो गैस के होते हैं इनके बीच में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स बहुत कम होता है, इसके साथ साथ ये बहुत सारे वॉल्यूम में फैले होते हैं। हाँ, तो हम इनको आसानी से स्टडी कर पाते हैं। इसीलिए क्योंकि जो गैसेस के जो मॉलिक्यूल्स हैं ये लगातार मोशन में होते हैं, लगातार मोशन में होते हैं, इनके पास बहुत सारी काइनेटिक एनर्जी होती है, इसीलिए हम पढ़ते हैं kinetic theory of gases, not kinetic theory of solids और लिक्विड। क्लियर है? नाउ अब आपको ये समझना है कि गैसेस जो हैं, गैसेस जो हैं इनके पास जो भी प्रॉपर्टीज हैं ये सिर्फ और सिर्फ इसके मोशन के कारण है। अगर अगर गैसेस में गैसेस के मॉलिक्यूल में मोशन नहीं होगा तो इनके पास जो प्रॉपर्टीज आज हम देखते हैं वो प्रॉपर्टीज भी नहीं होंगी। क्लियर है? और ये गैस मॉलिक्यूल जिस तरीके से कोलाइड करती हैं इससे भी इनकी बहुत सारी प्रॉपर्टीज अफेक्ट होती है। क्लियर है? तो आप चाहें तो उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बहुत सारे बच्चे कमेंट करते रहते हैं, बोला सर दो सेकंड के लिए तनिक तो साइड में हट जाया करो, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाएं। Now next हमें पढ़ना है, देखो कोई भी चैप्टर जो होता है ना ये कुछ लॉज पर बेस्ड होता है, कुछ लॉज इसको जो है क्रिएट करते हैं। देखो इस चैप्टर में भी हमें कुछ तीन चार अच्छे अच्छे लॉ पढ़ने हैं, जैसे कि पहला लॉ हो गया आपके पास बॉयल्स लॉ, दूसरा हो गया चार्ल्स लॉ, तीसरा हो गया एवोगैड्रो लॉ, चौथा लॉ हो गया गेलुसैक लॉ। तो आप इन चारों लॉ को बढ़िया से पढ़ेंगे तो ये चारों लॉ बेसिकली हमें ये बता रहे हैं कि गैस के मॉलिक्यूल्स या गैस किस तरीके से प्रेशर वॉल्यूम टेम्परेचर पे डिपेंड कर रही है। क्लियर है? तो सबसे पहले हमें पढ़ना है बॉयल्स लॉ। तो देखिए भाई बॉयल ने क्या कहा, बॉयल ने यह कहा कि यदि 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 टेम्परेचर कांस्टेंट है, क्या कांस्टेंट है? टेम्परेचर। किसी भी गैस का अगर हम टेम्परेचर कांस्टेंट रखें तो जो वॉल्यूम होगा उस गैस का ये प्रेशर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। वॉल्यूम क्या होगा? प्रेशर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। मतलब अगर आप टेम्परेचर को चेंज ना करें, अब आप क्या करो कि प्रेशर को, जैसे एक गैस है, गैस एक्सपेंड होना चाह रही है, ठीक, अब अगर आपने प्रेशर नहीं बढ़ाया, मतलब आपने क्या किया कि एक काम करो, आपने प्रेशर हटा दिया, पिस्टन को ऊपर उठा दिया, तो आप क्या देखेंगे, प्रेशर कम कर दिया तो गैस फैल जाएगी ना। तो प्रेशर आपने हटा दिया तो वॉल्यूम बढ़ गया, प्रेशर कम कर दिया तो वॉल्यूम बढ़ गया। हाँ, अब आप क्या देखते हैं, मान के चलो आपने पिस्टन जोर से दबा दिया, ऐसे जोर से दबा दिया, तो प्रेशर बढ़ गया तो मॉलिक्यूल्स दूर दूर नहीं भाग पा रहे ना, तो प्रेशर बढ़ गया तो वॉल्यूम घट गया, प्रेशर बढ़ा वॉल्यूम घटा, समझे? तो यहां पर आप वही चीज देख रहे हैं कि वॉल्यूम जो है ये प्रेशर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। अब आप जानते हैं कि जब भी ये प्रोपोर्शनलिटी साइन हटेगा तो एक कांस्टेंट आएगा, क्या आएगा? एक कांस्टेंट। चलो मैं यहां पे सिंपल लिख देता हूं कांस्टेंट, अपॉन में है पी लिख दिया। अगर मैं इसका क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूं तो ये बन जाएगा PV is equal to constant. तो बॉयल्स लॉ का ये हमारे पास एक फॉर्म मिल गया जो हमसे कह रहा है कि कांस्टेंट टेम्परेचर पे प्रेशर और वॉल्यूम का जो मल्टीप्लिकेशन है, जो प्रोडक्ट है, ये कांस्टेंट रहेगा। मतलब कहीं पे प्रेशर ज्यादा होगा तो वहां पे वॉल्यूम कम हो जाएगा, लेकिन दोनों का जो प्रोडक्ट है ये ये कांस्टेंट रहेगा, ये चेंज नहीं होगा। ये अगर एक कम हो जाएगा दूसरा बढ़ के एक दूसरे को कंपेंसेट करेगा, कमी को पूरी करेगा। क्लियर है? नाउ अभी क्या होता है कि बॉयल ने अलग अलग गैसेस को स्टडी किया और क्या पाया कि आइडियल गैस जो होती है ये रियल गैस से थोड़ी सी अलग है, या उल्टा कहूं कि रियल गैस आइडियल गैस से थोड़ी सी अलग बिहेव करती है। जैसे अगर मैं बात कर रहा हूं कि प्रेशर और वॉल्यूम एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो अगर मैं इनका ग्राफ बनाऊं तो कुछ देखो, अगर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते तो ग्राफ कुछ ऐसा बनता, बनता कि नहीं बनता? लेकिन क्योंकि इनवर्सली प्रोपोर्शनल है तो ग्राफ ऐसा बन रहा है, बन रहा है, ठीक। तो अभी क्या हुआ कि अगर बॉयल ने गैसेस को स्टडी किया, आइडियल गैस को स्टडी किया, तो ग्राफ कुछ इस तरीके का बन रहा है। जबकि रियल गैसेस को, जो प्रैक्टिकली जो गैसेस हैं उनको स्टडी करा तो ग्राफ कुछ इससे जो ऐसा बनना चाहिए था इससे कुछ अलग सा बन रहा है, ठीक। अब मैं आपको बता दूं कि sir real gas, ideal gas, ये क्या क्या चीजें हैं मेरे, तो पहले ये जो है क्लियर करो उसको। तो देखो होता क्या है कि जो आइडियल गैस होती हैं, आइडियल गैस हम उन गैसेस को बोलते हैं कि जो हर टेम्परेचर पे, हर प्रेशर पे ideal gas equation PV is equal to nRT को फॉलो करें, उन गैसेस को हम बोलते हैं आइडियल गैस। जबकि प्रैक्टिकली क्या होता है कि हर टेम्परेचर प्रेशर पे गैसेस इस इक्वेशन को फॉलो नहीं कर पाते हो, नहीं कर पाते हैं तो हम उसको बोलते हैं कि भाई ये प्रैक्टिकल है, ये रियल गैसेस हैं, समझ गए। तो प्रैक्टिकलिटी आइडियल कंडीशन से थोड़ी सी अलग होती है। तो बॉयल्स लॉ में भी यही सामने आया। क्या सामने आया कि बॉयल्स लॉ कहता है कि अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो वॉल्यूम और प्रेशर हमेशा इनवर्सली प्रोपोर्शनल होंगे, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल का जो आइडियल ग्राफ होता है वो कुछ इस तरीके का होता है। लेकिन क्या देखा गया, क्या देखा गया कि वॉल्यूम लो टेम्परेचर पे, क्या देखा गया कि लो टेम्परेचर पे हमने देखा कि रियल गैसेस, मतलब प्रैक्टिकल कंडीशन में, है ना, जो सच्चाई है, सच्चाई ये है कि भाई ये आइडियल गैस और रियल गैस के बीच में इतना डिफरेंस आ रहा है। फिर हमने क्या देखा, हमने देखा कि अगर टेम्परेचर बढ़ाया जाए, हाई टेम्परेचर पे जब हमने जो है रियल गैस, रियल गैस और आइडियल गैस को जो स्टडी किया, तो हमने क्या देखा कि आइडियल गैस का बिहेवियर कुछ इस तरीके का है और प्रैक्टिकल जो रियल गैस का बिहेवियर है वो इसको, इसके बहुत क्लोज जा रहा है, इसके बहुत पास में जा रहा है। तो हमने क्या देखा कि लो टेम्परेचर पे, लो टेम्परेचर पे रियल गैस और आइडियल गैस जो सच्चाई है और जो थ्योरी है, इन दोनों के बीच में ज्यादा डिफरेंस आ रहा है लो टेम्परेचर पे, ठीक है। और टेम्परेचर बढ़ा दें तो हमारी जो रियल गैस है, जो हकीकत है, वो आइडियल कंडीशन के पास पहुंच रही है। तो हम क्या बोलेंगे, बॉयल्स लॉ से हमें यह भी चीज पता पड़ रही है कि हाई टेम्परेचर पे, thus at high temperature, high temperature पे जो रियल गैसेस हैं ये आइडियल गैसेस के जैसा बिहेव करने लगती है। आप यहां पर देख सकते हैं रियल गैसेस बिहेव करने लगती हैं आइडियल गैसेस की तरह। समझ में आ गई बात? तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे इसमें। तो आपको बॉयल्स लॉ क्लियर हुआ होगा। बॉयल्स लॉ हमसे कह रहा है कि PV is equal to P और वी का जो इनटू है ये कैसा है, कांस्टेंट है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं जरा, नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट देखो आपको क्या मिल रहा है, नेक्स्ट हमें मिलता है चार्ल्स लॉ। अब चार्ल्स ने भी कुछ इस तरह की बात करी। चार्ल्स ने कहा कि इफ प्रेशर इज कांस्टेंट, यदि प्रेशर कांस्टेंट हो, यदि हम प्रेशर को कांस्टेंट रखें, प्रेशर ना बढ़ने दे ना कम करने दे, तो वॉल्यूम ऑफ गैस, जो गैस का वॉल्यूम होता है ये टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। वॉल्यूम जो होता है ये टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। आप ऐसे समझिए कि ये मेरे पास एक कंटेनर है, इस कंटेनर में कोई भी गैस भरी होगी, ऊपर लगा होगा एक पिस्टन, ऊपर लगा होगा एक पिस्टन, ये पिस्टन लगा है, आपने नीचे से इसको हीट दी। अब आप अगर नीचे से हीट देंगे तो भाई ऑब्वियस सी बात है कि प्रेशर, देखो हीट दोगे मॉलिक्यूल्स में रैंडम मोशन होगा, मॉलिक्यूल्स में रैंडम मोशन होगा तो भाई प्रेशर बढ़ेगा। तो आपने प्रेशर को कांस्टेंट करने के लिए देखो टेम्परेचर बढ़ा तो टेम्परेचर बढ़ा तो भाई ऑब्वियस सी बात है प्रेशर बढ़ेगा, क्योंकि पिस्टन ऊपर नहीं जा रहा है, मॉलिक्यूल एक दूसरे बहुत टकराएंगे, है ना। तो अभी क्या होता है कि आपने क्या किया कि पिस्टन को ऊपर उठा दिया, पिस्टन को ऊपर उठाया, जो भी जो प्रेशर बढ़ा था ये प्रेशर हो गया रिलीज, मतलब प्रेशर हो गया कांस्टेंट। तो प्रेशर को कांस्टेंट रखने के लिए आपने क्या किया, वॉल्यूम को बढ़ाया। तो वॉल्यूम आपने देखा टेम्परेचर बढ़ाने से बढ़ गया, हाँ टेम्परेचर बढ़ाने से बढ़ गया। तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं, और घटाने से फिर ऐसे घट भी जाएगा ना। तो इस तरीके से हम बोलते हैं कि जो चार्ल्स लॉ ये कहता है कि यदि प्रेशर कांस्टेंट है, यदि प्रेशर कांस्टेंट है तो गैस का मॉलिक्यूल पूरी तरीके से टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। किस पे डिपेंड करता है? टेम्परेचर पे। हमने फिर ग्राफ बनाया वॉल्यूम और टेम्परेचर का। तो हम क्या देखते हैं, हम क्या देखते हैं कि भाई लो टेम्परेचर पे देखो ये दिखा रहा है, देखो ये तो होगी आइडियल वाली लाइन, क्या हो गई आइडियल वाली लाइन। तो लो टेम्परेचर पे हम क्या देखते हैं, देखो लो टेम्परेचर पे देखो आगे बढ़ रहा हो तो टेम्परेचर बढ़ रहा है ना, तो देखो लो टेम्परेचर पे आइडियल लाइन और रियल लाइन के बीच में, मतलब आइडियल गैस और रियल गैस के बीच ज्यादा डिफरेंस है। फिर टेम्परेचर जैसे जैसे बढ़ता गया तो हम देख रहे हैं कि हाई टेम्परेचर पे आइडियल गैस क्लोज जा रही है रियल गैस, क्या कहेंगे रियल गैस का जो बिहेवियर है आइडियल गैस से मिलता जुलता है। तो यहां से भी हम ये बात को क्लियर कर सकते हैं, high temperature behaviour of real gases close to the ideal gas. यहां पे क्या चीज बताई जा रही है, V is inversely proportional to T। तो यहां पर हम इसको जो है बताएंगे कि V is directly, sorry V is directly proportional to T, V is directly proportional to T। तो V is equal to constant into T। तो आप देखेंगे V by T का जो रेशियो है that is constant, that is constant. Clear है? ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो ये हुआ हमारा चार्ल्स लॉ। अब इसके बाद हम बॉयल्स लॉ और चार्ल्स लॉ को कंबाइन करते हैं और एक बढ़िया सा रिलेशन हमें यहां से मिलेगा। देखो जरा, बॉयल्स लॉ ने क्या कहा कि वॉल्यूम और जो प्रेशर है ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। इसके बाद चार्ल्स लॉ ने कहा कि वॉल्यूम और टेम्परेचर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ऐसे ही कहा ना। अब अगर हम इन दोनों को मिला देते हैं, कंबाइन कर देते हैं, तो हमें मिलता है कि वॉल्यूम टेम्परेचर के तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल लेकिन प्रेशर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल।
तो उसके बाद हमने क्या किया, इसके बाद हमने यहां पर इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दिया, क्रॉस मल्टीप्लाई। तो यहां पर PV is directly proportional T आ गया। अब ये प्रोपोर्शनलिटी साइन हटता है तो एक कांस्टेंट आएगा, क्या आएगा, एक कांस्टेंट आएगा। चलिए तो यहां पर एक कांस्टेंट आया और ये हमें मिल गया K into T. Clear. अब आप ये देखो कि भाई इस कांस्टेंट को हम क्या बोलते हैं, इस कांस्टेंट को हम कुछ तो बोलते होंगे, चलो क्या बोलते हैं मैं आपको अभी जस्ट बताता हूं अगली स्लाइड पे। लेकिन हमने कहा कि PV is directly proportional T, यहां पर एक कांस्टेंट आया जिसको हमने सिंपल नाम दे दिया प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट, और इनटू में है T। अब अगर इस T को मैं इसके अपॉन में भेज दूंगा तो ये बन जाएगा PV upon T is equal to, अकेला सिर्फ बचा कांस्टेंट, तो PV by T is equal to constant. अब ये हमें क्या बताना चाह रहा है, ये जो रेशियो है PV by T, ये हमें बताना चाह रहा है कि सर अगर आप किसी भी कंडीशन में गैस का प्रेशर बढ़ा रहे हैं, क्या प्रेशर बढ़ा रहे हैं, तो वॉल्यूम और टेम्परेचर भी तो चेंज होगा। हाँ, लेकिन वो प्रेशर बढ़ने पे वॉल्यूम और टेम्परेचर इस तरीके से चेंज होगा कि ये जो प्रेशर वॉल्यूम बाय टेम्परेचर का जो पूरा जो टर्म है ये कांस्टेंट रहने वाला है। आप समझते हैं कि अगर मैं टेम्परेचर बढ़ाऊंगा तो प्रेशर और वॉल्यूम भी ऑब्वियस सी बात अफेक्ट होंगे, लेकिन ये इस तरीके से चेंज होंगे कि pressure into volume upon temperature का जो रेशियो है ये क्या है, ये कांस्टेंट रहने वाला है। ये बहुत अच्छी बात है ना। तो मैं यहां से बोल सकता हूं कि P1 V1 by T1, कोई भी प्रेशर वॉल्यूम और टेम्परेचर का जो रेशियो है ये कांस्टेंट है, तो P2 V2 by T2 ये दोनों क्या होने वाले हैं, ये बराबर होने वाले हैं। P1 V1 by T1 is equal to P2 V2 by T2 is equal to P3 V3 by T3, मतलब ये पूरा टर्म क्या है, कांस्टेंट है। अब देखो जरा यही बात मैं दोबारा से करूंगा और मैं इसको एक परफेक्ट या आइडियल गैस इक्वेशन को डिराइव करूंगा। देखिए जरा, तो अगर मुझे आइडियल गैस इक्वेशन डिराइव करनी होती है तो बॉयल्स लॉ और चार्ल्स लॉ से ही कर लेता हूं। देखो मैंने अभी क्या देखा कि चार्ल्स लॉ ये कह रहा था कि वॉल्यूम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, यहां पर भी डिराइव कर सकता था मैं, लेकिन मैं आपको ये बात बताना चाह रहा था इसलिए मैंने थोड़ा सा इसको सेपरेट रखा। तो जब भी मुझे आइडियल गैस इक्वेशन या परफेक्ट गैस इक्वेशन डिराइव करनी होती है तो चार्ल्स लॉ ने जो कहा, बॉयल्स लॉ ने जो कहा, मैंने इन दोनों को कंबाइन कर दिया। कंबाइन कर दिया तो PV is directly proportional to temperature आ गया। अब जब भी आप प्रोपोर्शनलिटी साइन हटाते हैं कांस्टेंट आता है, और यहां पर मैंने प्रॉपर उस कांस्टेंट को बता दिया कि ये कांस्टेंट क्या है। तो आपने जब भी प्रोपोर्शनलिटी साइन हटाया तो एक कांस्टेंट आया जिसका नाम है आर, कैपिटल आर, और ये आर क्या है, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट। क्या है, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट। तो PV is equal to capital R T. यदि मेरे पास एन नंबर ऑफ मोल्स हैं, यदि मेरे पास n number of moles हैं गैस के, तो फिर मैं क्या कहूंगा, for n moles of gas PV is equal to RT में क्या हो जाएगा, n का इनटू हो जाएगा, where n is the number of moles. अब देखिए जरा, तो यहां पर मैं ऐसा बोल सकता हूं ना, यहां पर मैं ऐसा बोल सकता हूं कि जो मेरी परफेक्ट या आइडियल गैस इक्वेशन आ गई वो क्या आ गई, PV is equal to nRT, PV is equal to nRT, ये मेरी आइडियल गैस इक्वेशन है। अब इसी इक्वेशन को मैं अगर लिखना, ये तो ये यहां पर क्या है, ये मोल्स के टर्म्स में है ना, ये किस टर्म में है, ये मोल्स के फॉर्म में है। ये इक्वेशन किसमें दी है, n number of moles के फॉर्म में। अब अगर मैं इसी इक्वेशन को, अगर मैं इसी इक्वेशन को मोल्स के फॉर्म में ना लिखते हुए मैं लिख दूं मॉलिक्यूल्स के फॉर्म में, तो कैसे लिखूंगा, कैसे लिखूंगा? तो फॉर्मूला होता है total number of moles is equal to number of molecule by Avogadro number. आप इसको याद रखें, n is equal to number of molecule by Avogadro number. Avogadro number की वैल्यू आप जानते हैं ना, 6.0239 बाय 23 है ना। तो ये एक, एक मैजिकल नंबर है जिसके बारे में आपने सुना ही होगा। तो number of mole is equal number of molecule by Avogadro number. तो हम इसको यहां से रिप्लेस भी, कुछ रिलेशन, इंपॉर्टेंट रिलेशन है, ये आपको ध्यान रखने होते हैं। जैसे कि तो हम इसी इक्वेशन में, आइडियल गैस इक्वेशन में स्मॉल एन की वैल्यू को पुट करेंगे। तो आपने यहां पे क्या देखा, n is equal, n के प्लेस पर number of molecule upon Avogadro number आपने लिख दिया, इनटू में ही आर। आप देखो यहां पर क्या होता है कि हम इसी इक्वेशन को अलग-अलग तरीके से लिखते हैं, क्योंकि जब न्यूमेरिकल आता है वो अलग-अलग वैल्यूज के साथ आता है, अलग-अलग वैल्यू के साथ आता है, तो फिर आपको इन सारी चीजों के अलग-अलग फॉर्मूले पता तो होना चाहिए। तो देखो आप जब PV is equal to nRT लिखा है तो वो मोल्स के बारे में बता रहा होगा, ठीक। और जब n के प्लेस पर आप n bye NA लिख देंगे तो वो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स के फॉर्म में आ जाएगा। अब आप यहां से ये भी चीज जान लें कि जो यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है, अच्छा मैंने आपको शायद इसकी वैल्यू नहीं बताई, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट की वैल्यू क्या होती है, 8.31 joule mole inverse kelvin inverse, ये इसकी वैल्यू होती है। अब इसके प्लेस पर हम क्या लिख सकते हैं, अब देखो एक और टर्म होता है, एक और कांस्टेंट जिसको हम बोलते हैं बोल्ट्जमैन कांस्टेंट। बोल्ट्जमैन कांस्टेंट क्या होता है, अगर हम यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट को इस एवोगैड्रो नंबर से डिवाइड कर देते हैं तो हमें एक टर्म मिलता है कांस्टेंट जिसको हम बोलते हैं बोल्ट्जमैन कांस्टेंट। तो आप यहां से ये समझ लो कि भाई देखो, आप यहां से ये समझ सकते हैं कि आर बाय एन ए क्या होता है, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट। तो डायरेक्ट मैं यहां से इक्वेशन बना सकता हूं, डायरेक्ट मैं यहां से इक्वेशन बना सकता हूं कि PV is equal to PV या P into V is equal to, ये क्या लिखा है, N into, इसको मैं लिख सकता हूं ना R by N A Avogadro number into ये कितना हो जाएगा टेम्परेचर। तो मेरे पास इक्वेशन क्या बन गई, PV is equal to N, और ये क्या हो गया बोल्ट्जमैन कांस्टेंट, तो मैंने इसको लिखा केबी इंटू टी। तो PV is equal to, अगर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल के फॉर्म में हो तो ये वाली इक्वेशन भी काम करेगी, और ये वाली इक्वेशन भी काम करेगी। अब एज पर द कंडीशन हम इन इक्वेशंस को यूज करेंगे। तो आप इन दोनों दोनों का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो और इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमें पढ़ना है इन दोनों के बीच में, जैसे आपने यहां पर निकाला PV is equal to nRT आपने निकाला ना, तो जब इस PV बाय NT और प्रेशर का एक ग्राफ बनाया गया, क्या PV बाय NT और प्रेशर का ग्राफ बनाया गया, तो वो ग्राफ कुछ इस तरीके का बना। ग्राफ किस तरीके का बना? इस तरीके का। यहां पर क्या देखा जा रहा है, यहां पर यह देखा जा रहा है कि अगर हम आइडियल गैस को देखें, किसको देखें? आइडियल गैस, तो आइडियल गैस की लाइन जो प्रेशर के रिस्पेक्ट में वो कुछ इस तरीके से जा रही है। क्या कि P बाय NT का जो रेशियो है वो कांस्टेंट है और प्रेशर इस तरीके से बढ़ रहा है। नाउ अभी आप ही देखो तो अगर मैं आइडियल गैस की बात करूं तो ये लाइन कुछ इस तरीके से, जबकि मैं अलग-अलग टेम्परेचर पे अलग-अलग टेम्परेचर पे रियल गैसेस की स्टडी कर रहा हूं तो मुझे क्या मिल रहा है कि T1 temperature पे ग्राफ कुछ इस तरीके जा रहा है, T2 temperature पे ग्राफ कुछ इस तरीके जा रहा है, T3 temperature पे ग्राफ कुछ इस तरीके से जा रहा है। तो हम क्या देख रहे हैं कि यहां पर T1 और यहां पर यह भी चीज हमें मेंशन करनी है कि T1 temperature बड़ा है, T2 छोटा और T3 उससे भी छोटा है। तो यहां पर हम ये स्टडी हमने करा और हमने जाना कि भाई देखो मैं पीछे की साइड आ रहा हूं तो प्रेशर कैसा है, लो प्रेशर है। तो लो प्रेशर पे आप भी देख रहे हो कि जो गैसेस हैं ये आइडियल गैस से मीट कर रही हैं, कर रही हैं, कर रही हैं ना। अभी देखो, और इसके बाद जैसे जैसे आप हाई प्रेशर पे जा रहे हो, कैसे, सॉरी देखो आप प्रेशर जैसे जैसे बढ़ा रहे हो वैसे वैसे क्या हो रहा है कि ये आइडियल गैस से इनकी दूरी बढ़ रही है और प्रेशर बढ़ जाएगा, मतलब जो रियल गैसेस हैं लो प्रेशर पे थी, कहां पे, लो प्रेशर पे, तो आपने देखा कि भाई रियल गैसेस लो प्रेशर पे आइडियल गैस से मीट कर रही हैं। जबकि आपने प्रेशर बढ़ाया, प्रेशर बढ़ाया तो आपने देखा कि प्रेशर बढ़ाया तो अलग-अलग टेम्परेचर पे जो रियल गैसेस हैं ये आइडियल गैस से और दूर जा रही हैं, मतलब इनका बिहेवियर और दूर जा रहा है। ठीक है, इसके बाद आप देखो कि आप प्रेशर और बढ़ाओगे तो आप देख रहे हो कि एक पर्टिकुलर पॉइंट के बाद फिर से जो है ये रियल गैसेस आइडियल गैस से दूर ही तो जा रही हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि real gases approach the ideal gas at low pressure. Low pressure पे रियल गैस का बिहेवियर, लो प्रेशर पे रियल गैस का बिहेवियर आइडियल गैस के जैसा होता है। और टेम्परेचर की बात करें तो कैसा टेम्परेचर होना चाहिए, लो टेम्परेचर या हाई टेम्परेचर? तो आइडियल गैस से मैच करने के लिए रियल गैसेस का टेम्परेचर हाई होना चाहिए। आप देख रहे हो T1 high है तो ये T1 real gas के मतलब आइडियल गैस के क्लोजर है, T2 कम टेम्परेचर है तो इससे दूर जा रहा है। तो आपने क्या देखा कि लो टेम्परेचर, तो हम यहां से ये कंक्लूड कर सकते हैं कि टेम्प-, सॉरी, लो प्रेशर और हाई टेम्परेचर पे रियल गैसेस आइडियल गैस की तरह बिहेव करते हैं। एक बार फिर लो प्रेशर और हाई टेम्परेचर पे रियल गैसेस आइडियल गैस की तरह बिहेव करती हैं। चलिए अभी हम आ जाते हैं एवोगैड्रो हाइपोथेसिस पे। अभी एवोगैड्रो हाइपोथेसिस क्या होती है, आप ये मान के चलिए एवोगैड्रो ने एक अजम्पशन हमें दिया है ना, मतलब एक धारणा दी, थ्योरी दी। एवोगैड्रो का कहना यह था कि अगर मेरे पास दो गैसेस हैं, मान के चलो ये मेरे पास दो गैसेस हैं, ठीक, ये एक गैस का कंटेनर और एक दूसरी गैस का। अब मान के चलो मेरे पास जो दो गैसेस हैं वो कुछ इस तरीके से हैं कि एक गैस के का मॉलिक्यूल ये हो गए, ठीक, और एक मेरे पास ये वाली गैस हो गई। देखो मैं इसके मॉलिक्यूल का साइज थोड़ा सा बढ़ा ले लेता हूं, ठीक, ठीक है ना, ये ये चीज मैंने कह दी। अब देखो तो एवोगैड्रो ने क्या कहा कि under same temperature and pressure, अगर दोनों गैसेस का टेम्परेचर और प्रेशर सेम है तो दो गैसेस भले ही अलग अलग हों, जैसे कि एक हाइड्रोजन गैस मैंने ले ली, दोनों देखो सेम कंटेनर में है, तो मैंने इस गैस का वॉल्यूम भी वन मीटर क्यूब ले लिया और इस वाली गैस जो कि लेट से मैंने ऑक्सीजन ले लिया और इसका मॉलिक्यूल भी मैंने वन मीटर, इसका वॉल्यूम भी मैंने वन मीटर क्यूब ले लिया। तो आप क्या देखते हैं कि भले ही दोनों गैसेस अलग अलग हैं, लेकिन अगर दोनों गैसेस का प्रेशर और टेम्परेचर सेम है तो एक मीटर क्यूब के अंदर जितने हाइड्रोजन के वॉल्यूम जो है मॉलिक्यूल होंगे उतने ही मॉलिक्यूल ऑक्सीजन के होंगे। मैंने क्या कहा कि under same temperature and pressure बराबर गैसेस में बराबर बराबर मॉलिक्यूल होते हैं। एक मीटर क्यूब हाइड्रोजन गैस में जितने मॉलिक्यूल होंगे उतने ही एक मीटर क्यूब ऑक्सीजन गैस में मॉलिक्यूल्स होंगे। बोला सर ऐसी बात है क्या, ऐसा कैसे हो सकता है, जबकि हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल छोटे छोटे होते हैं और ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल बड़े बड़े, तो कैसे पॉसिबल है कि भाई बराबर वॉल्यूम में बराबर बराबर जो है मॉलिक्यूल आ जाए। मैं आपको बताता हूं कैसे पॉसिबल है। देखो क्या होता है कि जो बेसिकली हाइड्रोजन गैस का मॉलिक्यूल छोटू सा और ऑक्सीजन का भी बड़ा है, हाइड्रोजन से बड़ा है लेकिन वैसे तो बहुत छोटा सा है ना। आप ये देखते हैं कि दो गैस मॉलिक्यूल जब स्पेस में होते हैं, वॉल्यूम में होते हैं, तो क्या होता है, जब मतलब फील्ड पे होते हैं ना ये, तो क्या होता है इनके बीच की जो इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस है, इनके बीच की इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस है ये कैसी है, ये काफी ज्यादा है इनके साइज के कंपैरिजन में। तो हम क्या देखते हैं इससे फर्क ही नहीं पड़ता है, इससे फर्क ही नहीं पड़ रहा है। बात समझ में आ रही है ना? तो इनके साइज का आपस में कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ रहा है। और क्या बात कही जा रही है कि इनके बीच का इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस ज्यादा है, इनके साइज से बहुत ज्यादा है, तो इनके छोटे से साइज में कोई फर्क नहीं पड़ता है। भाई सिंपल सी बात है, इनके छोटे साइज, ये ये छोटा है, ये थोड़ा सा बड़ा है, क्या फर्क पड़ता है? समझ में आ रही है बात? चलिए, तो एवोगैड्रो ने ये बात कही कि equal under same temperature and pressure Equal volume of all gases contain equal number of molecule. I hope आपको इस बात समझ में आई होगी। नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे और हम बात करेंगे प्यारे गेलुसैक लॉ के बारे में। अब ये लॉ क्या कहता है कि अगर आपने वॉल्यूम को कांस्टेंट रखा है तो pressure is directly proportional to temperature. ये सिंपल इतनी सी बात होगी कि मान के चलो कि भाई आपके पास एक कुकर में, एक कुकर में जो है पानी भरा हुआ है और आप क्या देखते हैं, आप ये देखते हैं कि अगर आपने प्रेशर को कांस्टेंट रखा है, अगर आपने क्या करा है, अगर आपने सॉरी वॉल्यूम को कांस्टेंट रखा है, मतलब आप इस पानी को फैलने नहीं दे रहे हैं, आप इसकी स्टीम को फैलने नहीं दे रहे हैं, मतलब आप एक्सपेंड नहीं होने दे रहे हैं, तो आप क्या देखेंगे कि जो प्रेशर है, जितनी आप हीट बढ़ाते चले जाओगे, जितनी आप हीट बढ़ाते चले जाओ, टेम्परेचर बढ़ाते चले जाओगे, उतना इसका प्रेशर बढ़ेगा। जैसे कि आपने देखा कि आपने पानी को फैलने नहीं दिया, एक्सपेंड नहीं होने दे रहे हो आप उसको, समझे। तो होता क्या है कि 30 डिग्री सेल्सियस पे इसके, इसके अंदर जो है प्रेशर कम होगा, 60 डिग्री सेल्सियस में प्रेशर कम होगा, सत, सॉरी बढ़ जाएगा, 80 डिग्री सेल्सियस में प्रेशर और बढ़ जाएगा, 100 डिग्री सेल्सियस में प्रेशर और बढ़ जाएगा, और आप देखते हैं कि भाई सीटी आ जाती है, होता कि नहीं होता। तो आप क्या देख रहे हो कि वॉल्यूम नहीं बढ़ने दे रहे हो, वॉल्यूम नहीं बढ़ने दे रहे हो, लेकिन जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ रहा है वैसे वैसे प्रेशर भी बढ़ रहा है। This is what we known as, this is what we say is Gay-Lussac law. बात समझ में आ रही है? तो बस यहां से क्या दिया जा रहा है कि भाई pressure is directly proportional to temperature. Pressure ये हटाया तो एक कांस्टेंट आ गया, ये नीचे टेम्परेचर आ गया, तो P by T is equal to constant. बताइए जरा समझ में आया? आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट हमें पढ़ना है assumptions in kinetic theory of gases. देखिए क्या होता है कि जब हम Kinetic theory of Gases में आगे बढ़ते हैं तो हमें कुछ अजम्पशंस, मतलब Kinetic theory of Gas को जिस तरह डिजाइन करा गया उससे पहले कुछ बातों को अज्यूम करा गया कि गैस मॉलिक्यूल कैसे चलते होंगे, गैस मॉलिक्यूल की जो है कैसे कोलाइड करते होंगे, इनका साइज क्या होता होगा, क्योंकि हमें अलग अलग गैसेस को स्टडी करनी है, है ना। तो यहाँ पर कुछ बातें कही गई और इन, इन सभी बातों को हम एक एक करके पढ़ते जाते हैं और समझते जाते हैं। देखो तो Kinetic theory of Gases में कुछ अजम्पशन किए गए, उनमें से पहला अजम्पशन ये है कि जिन मॉलिक्यूल्स की हम स्टडी कर रहे हैं, जिन मॉलिक्यूल्स की हम बात कर रहे हैं, ये परफेक्टली रिजिड है। रिजिड का मतलब यह है कि दो मॉलिक्यूल जब एक दूसरे से टकराते हैं तो ऐसा नहीं होता कि एक मॉलिक्यूल टकरा के अपने शेप में चेंज कर ले, है ना, यहां टकरा गया तो यहां चपटे हो गए ये, तो ये मॉलिक्यूल क्या है, ये परफेक्टली रिजिड है और परफेक्टली कोलाई, मतलब परफेक्टली इलास्टिक है कि जब ये कोलाइड करते हैं तो जिस वेलोसिटी से ये गए थे उसी वेलोसिटी से वापस आ जाते हैं। क्लियर है? मतलब एनर्जी का लॉस नहीं करते। आप ऐसा बोल सकते हैं कि ये मॉलिक्यूल्स क्या है, ये परफेक्टली इलास्टिक हैं और परफेक्टली रिजिड हैं। परफेक्टली इलास्टिक का मतलब है जब ये टकराते हैं तो अपनी एनर्जी का लॉस नहीं करते। ठीक, they are identical in all respect for a given gas and for different gas.
ये मॉलिक्यूल सभी गैस के जो मॉलिक्यूल हैं वो आइडेंटिकल हैं। आइडेंटिकल मींस इन सबका शेप है, साइज है, कैसा है, आइडेंटिकल है। ये हमारा अजम्पशन है, हम जानते हैं कि अलग-अलग गैसेस का जो साइज होता है ये कैसा है, अलग-अलग होता है मॉलिक्यूल्स का। लेकिन हमने क्या बोला कि इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस कैसी है भाई, बहुत ज्यादा है, साइज इनका जो है डिस्टेंस कंपैरिजन छोटा है, तो इससे कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है। इसीलिए हमने इस बात को अज्यूम कर लिया कि भाई जो सभी मॉलिक्यूल्स हैं गिवन गैस के, ये हर रिस्पेक्ट में कैसे हैं, सेम है, है ना। Now next चीज क्या मानी गई, the size of molecule is negligible as compare to the average distance between molecule. ठीक है, साइज बहुत छोटा है जो हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं एवरेज डिस्टेंस कंपैरिजन में। अगली बात क्या है, the molecule are in state of continuous random motion. कहा जा रहा है कि जो मॉलिक्यूल्स जो हैं गैस के मॉलिक्यूल, ये लगातार रैंडम मोशन में होते हैं, ये कभी रुकते नहीं है और हर पॉसिबल डायरेक्शन में यहां वहां कहां कहां हर डायरेक्शन में ये जाते रहते हैं, रैंडम मोशन करते रहते हैं। और जब अगली बात ये कही गई कि जब ये रैंडम मोशन करते हैं तो ये कोलाइड भी करते हैं एक दूसरे से और कंटेनर की वॉल से, है ना। जब गैसेस रैंडम मोशन कर रहे हो तो ऑब्वियसली बात टकराएंगी, एक दूसरे से भी टकराएंगी और वॉल्स ऑफ कंटेनर से भी टकराएंगी। क्लियर है ना? और इसी कारण से उस कंटेनर की वॉल पे प्रेशर लगता है। Now next point क्या दिया हुआ है, the collisions are perfectly elastic and there are no force of attraction or repulsion between them. ये एक अच्छा पॉइंट है। देखो जब हम आइडियल गैस की बात करते हैं तो ये चीज कही जाती है कि आइडियल गैस के मॉलिक्यूल्स के बीच में किसी तरह का अट्रैक्शन फोर्स नहीं होता और ना ही रिपल्जन फोर्स होता है। तो क्या कही बात, क्या कही जा रही है बात कि कोलिजन परफेक्टली इलास्टिक तो है ही, इसके साथ साथ दो मॉलिक्यूल्स के बीच में कोई भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और रिपल्जन नहीं होता। नेक्स्ट क्या कहा जा रहा है, between two collision molecules move in straight line. क्या कही, क्या बात कही जा रही है कि दो कोलिजन की बात करी जाए, बिटवीन टू कोलिजन, जब भी दो गैसेस मॉलिक्यूल कोलाइड करते हैं, ये काफी बड़े बड़े मैंने बना दिए, जब भी दो गैस मॉलिक्यूल कोलाइड करते हैं तो ये ऐसा नहीं करते कि ये लहरा के ऐसे नहीं टकराते हैं एक दूसरे से, ये क्या टकराते हैं, ये सीधे सीधे टकराते हैं। कैसे? सीधे सीधे कोलाइड करते हैं। जैसे इसको इससे टकराना है तो ये इससे ऐसे कोलाइड करेगा, ना कि बोला जो है ऐसे जाएगा, समझे? तो दो मॉलिक्यूल्स के बीच में कोई भी, मतलब कोलिजन की बात करें तो दो कोलिजन के बीच में या एक कोलिजन के जब हम बात करते हैं तो मॉलिक्यूल स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करता है, ना कि घूम घाम के। ठीक, डिस्पाइट कोलिजन, कोलिजन के बावजूद भी डेंसिटी कैसी रहती है इसकी, सेम रहती है। ये सारी चीजें हमने यहां पर अज्यूम करके रखी हुई है। बताइए जरा, ये चीज क्लियर है? आप इन दोनों स्लाइड्स का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे। ठीक, now next बड़ा ही इंपॉर्टेंट सा खतरनाक सा डेरिवेशन है, लेकिन बहुत सिंपल है, घबराना नहीं है आपको। Obtain expression for pressure exerted by ideal gas. देखिए मैं यहां पर आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताऊंगा जिसको हम बोलते हैं आरएमएस वैल्यू। क्या बोलते हैं? RMS value. देखो क्या होता है कि किसी भी गैस में अगर हम वेलोसिटी की बात करें, देखो बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हो सकते हैं, अब आप मुझे बताइए, आप मुझे बताइए कि क्या ये मॉलिक्यूल्स, सारे के सारे मॉलिक्यूल्स एक जैसी वेलोसिटी के साथ जा रहे होंगे? नहीं, नहीं जा रहे होंगे ना, अलग-अलग तरीके से कोलाइड करेंगे, अलग-अलग तरीके से। देखो क्या होता है कि जब ये कोलाइड करते हैं तो उनके बीच में फोर्स लगता है, और फोर्स लगेगा तो भाई ऑब्वियस सी बात है एक्सेलरेट करेंगे तो उनकी वेलोसिटी भी अलग-अलग होगी। तो बेसिकली होता क्या है कि अगर इस, इस पार्टिकल के, इस सिस्टम के अंदर एन नंबर ऑफ पार्टिकल है, तो यहां पर एक टर्म होता है जिसको हम बोलते हैं आरएमएस वैल्यू। क्या बोलते हैं? आरएमएस वैल्यू या आरएमएस वेलोसिटी। आरएमएस वेलोसिटी का फुल फॉर्म होता है रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी। देखो क्या होता है कि जब हमारे पास बहुत सारे एन नंबर ऑफ पार्टिकल होते हैं, ये एक दूसरे से कोलाइड कर रहे होते हैं, तो बहुत सारी वेलोसिटीज होती हैं। तो अगर हमें एक वेलोसिटी पिक करनी होती है तो हम आरएमएस वेलोसिटी को लेते हैं। क्या कहा कि जब एक सिस्टम के अंदर बहुत सारे पार्टिकल एक दूसरे के साथ कोलाइड कर रहे होते हैं तो एक पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम पर अलग-अलग पार्टिकल की अलग-अलग वेलोसिटीज होती हैं। तो अगर हमें, अ, डेरिवेशन पर्पस के लिए, न्यूमेरिकल पर्पस के लिए एक single val-, uh, value of velocity pick करनी होती है तो हम आरएमएस वैल्यू लेते हैं। कौन सी वैल्यू लेते हैं? RMS value. RMS value basically क्या होता है, इसको हम फुल फॉर्म क्या है, root mean square value, root mean square. तो पहले हम बात करेंगे मीन की। तो अगर मुझे अगर सिंपल मीन निकालना होता है तो मैं कैसे निकालता हूं, एक पार्टिकल की वेलोसिटी, दूसरे पार्टिकल की वेलोसिटी, तीसरे पार्टिकल की वेलोसिटी, और इसमें बहुत सारे पार्टिकल्स अगर हैं तो उन सब की वेलोसिटी मुझे निकालनी है। तो मैंने क्या लिख दिया भाई, वीएन, और कितनी वेलोसिटी उसका डिवाइड कर दिया। ये तो हो गई एवरेज वेलोसिटी। लेकिन आरएमएस, आरएमएस का मतलब रूट मीन स्क्वायर, तो रूट मीन स्क्वायर मतलब मुझे मीन तो लेना है लेकिन किसका, स्क्वायर का। तो मैं V one square, V two square, V three square, V N square का डिवाइड कर दूंगा अगर टोटल नंबर ऑफ वेलोसिटी से, तो मुझे क्या मिल गया, ये स्क्वायर्स का, देखो ये क्या है, वेलोसिटीज का स्क्वायर, ये क्या है, वेलोसिटी का स्क्वायर। और अगर मैं एन से डिवाइड कर दूं तो ये हो जाएगा उस स्क्वायर का मीन, मतलब एवरेज, ठीक। और इसके बाद अगर मैं इसके ऊपर रूट लगा दूं तो ये हो जाएगी रूट मीन स्क्वायर वैल्यू, मतलब आरएमएस वैल्यू। क्या हो जाएगी, आरएमएस वैल्यू। बात क्लियर हो गई। तो अगर मुझे आरएमएस वैल्यू निकालनी है तो कैसे निकाला जा, निकाली जाती है, वीआरएमएस लिखूं या यूआरएमएस लिखूं, तो यहां पर क्या है कि सभी वैल्यूज का मैं स्क्वायर करूंगा, सभी वेलोसिटीज का स्क्वायर करूंगा और उसको, उसका जो है मीन निकालूंगा, उसके ऊपर रूट चढ़ा दूंगा, तो ये हो गया root mean square value. Clear है ना? तो इस, अ, वैल्यू, जो वेलोसिटी का हमें बहुत सारा जो है यूज मिलने वाला है, ठीक। तो हम इसको यहाँ पे देखेंगे। तो अभी हमें क्या समझना है, एक्सप्रेशन करना है, बड़ा ही अच्छा एक्सप्रेशन है, इसको बढ़िया से समझेंगे। Obtain expression for pressure exerted by, uh, an ideal gas. ठीक, तो अभी हमें ये बताना है कोई भी आइडियल गैस कितना प्रेशर एक्सर्ट करती है। ठीक, तो हमने क्या माना, डेरिवेशन आराम से होगा, इसमें आपके बहुत सारे जो है कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। तो हमने माना कि लेट से हमारे पास एक क्यूब है, क्यूबिकल कंटेनर है और इसमें गैस मॉलिक्यूल्स हैं, कोलाइड कर रहे हैं। गैस की एक खास प्रॉपर्टी होती है कि अगर वो किसी कंटेनर में है तो उस कंटेनर के सभी फेसेस पर, सभी साइड्स पर इक्वल प्रेशर एक्सर्ट करती है। ये मतलब इसकी बढ़िया से आता है, ऐसा नहीं होता जैसे मान के चलो आप ये देखो कि अगर हम बात कर रहे हैं कि एक कंटेनर में लिक्विड भरा हुआ है, तो आप क्या देखते हैं कि लिक्विड अगर इस कंटेनर में भरा हुआ है तो इसके बॉटम फेस पे पूरा भरा है लिक्विड, बिल्कुल ऊपर से लेकर नीचे तक पैक। इसके बॉटम फेस पे क्या होगा, ज्यादा प्रेशर लगेगा, लेकिन इसके अपर फेस पे प्रेशर कम लगेगा। यहाँ पे ये सेम हाइट पे तो प्रेशर कैसा लगता है, सेम लगता है ना। तो आप ये समझो, लेकिन इसमें कैसा होता है, इसमें ऐसा है कि सभी फेसेस पे, सभी साइड्स पे जो प्रेशर होगा वो कैसा होगा, सेम होने वाला है। क्लियर है, ध्यान रखेंगे। तो हमने क्या किया कि हमारे पास ये एक कंटेनर है और हमने एक सिंगल गैस मॉलिक्यूल को कंसीडर करा है। किसको, सिंगल गैस मॉलिक्यूल को हमने कंसीडर किया है। तो आप क्या देखते हैं कि ये गैस मॉलिक्यूल है जो कि हर डायरेक्शन में जा रहा होगा, एक्स एक्सिस में भी जा सकता है, वाई में भी जा सकता है, जेड में भी जा सकता है, और ये एक टाइम पर तीनों एक्सिस में इस तरीके से भी मोशन कर सकता है। क्लियर है। चलिए, तो हमने क्या मान लिया कि भाई ये सिंगल मॉलिक्यूल अभी हम एक एक सिंगल डायरेक्शन में कंसीडर कर लेते हैं। तो लेट से ये मॉलिक्यूल जाता है और जाकर के इस इस वाले इस वाले फेस से टकराएगा, और जब टकराएगा तो भाई फोर्स लगाएगा और ये फोर्स इस, इस वॉल के एरिया पर डिस्ट्रीब्यूट होगा, तो इस वॉल पर क्या लगेगा, प्रेशर लगेगा। जितना प्रेशर एक सिंगल वॉल पे लगेगा उतना ही प्रेशर लगेगा बाकी की सभी वॉल पे। तो अगर आपने एक वॉल पे प्रेशर निकाल लिया तो वो आप सभी वॉल्स पे प्रेशर इक्वल होगा। तो हम एक सिंगल वॉल पे प्रेशर निकाल लेते हैं। क्लियर है। नाउ क्या हुआ कि ये मॉलिक्यूल गया, ये इससे टकराया, फिर टकरा के वापस आ गया। क्लियर है। नाउ हम आपको बता दें कि भाई जैसे मान के चलिए कि अगर मॉलिक्यूल आपका किसी भी पर्टिकुलर डायरेक्शन में जा रहा होगा तो इसकी जो वेलोसिटी होगी that will be vector sum. देखो u x i cap plus, जैसे मान के चलो अगर मॉलिक्यूल आपका किसी रैंडम डायरेक्शन में जा रहा है तो उस वेलोसिटी को अगर आप रिजॉल्व करेंगे तो उसके वेक्टर कंपोनेंट में अगर आप रिजॉल्व करते हैं तो कुछ इस तरीके से होगा, u y j cap plus u z के कैप। क्लियर है ना? इस तरीके से हम देखेंगे। तो अभी के लिए मैं ये अज्यूम कर लेता हूं कि भाई अभी ये सिर्फ एक्स एक्सिस में जा रहा है और एक बॉल से हिट करेगा। क्लियर ना? अभी समझिए कि जब ये बॉल से हिट करेगा तो होगा क्या कि इसका मोमेंटम चेंज होगा। तो जब ये इधर जा रहा है तो इसका इनिशियल मोमेंटम हो गया लेट से पी आई, और जब ये आएगा तो इसका फाइनल मोमेंटम हो जाएगा पी एफ। क्लियर है ना? तो आप ये देखिए कि इनिशियल मोमेंटम, मोमेंटम का फॉर्मूला होता है mass into velocity, mass into velocity. तो हमने कहा कि एक्स एक्सिस में जा रहा है तो हमने इसको लिख दिया वेलोसिटी कितनी है u in u x x axis में, ठीक है। इनिशियल मोमेंटम क्योंकि राइट साइड गया तो आपने इसको माना राइट साइड गया तो माना पॉजिटिव, और लेफ्ट में आएगा तो वेलोसिटी आपने ले ली नेगेटिव। तो फाइनल मोमेंटम माइनस का m into u x. Change in momentum निकाला आपने फाइनल माइनस इनिशियल करके, तो चेंज इन मोमेंटम आ गया two m u x. Basically u x का है एक्स एक्सिस में इसकी वेलोसिटी, ठीक है ना। चेंज इन मोमेंटम आपने निकाला। अब न्यूटन का सेकंड लॉ ये कहता है कि rate of change of momentum is called force, ठीक। तो फोर्स जो होगा ये क्या है, force is equal to rate of change of momentum. किस रेट से मोमेंटम चेंज हो रहा है, किस रेट से मोमेंटम चेंज हो रहा है उसी को हम बोलते हैं फोर्स, ठीक। तो आपने ऊपर लिखा चेंज इन मोमेंटम, ऊपर क्या लिखा change in momentum. Change in momentum formula आपने ये निकाला यहां से अपॉन आपने निकाला चेंज इन टाइम। ये भाई किस चीज का चेंज इन टाइम है, ये आ, मतलब जो है ये टाइम है किसका, दो कोलिजन के बीच का। कोलिजन किससे, इस बॉल से। तो देखो होता क्या है कि जब भी कोई गैस मॉलिक्यूल या चलो इसको लिखा दे रहूंगा, जब भी पीडीएफ वीडीएफ आप देखेंगे तो आपको जो है ये समझ में आएगा। दो कोलिजन के बीच का जो टाइम लग रहा है उसको आपने बोला चेंज इन टाइम, ठीक है। तो आप कुछ ऐसे मान के चलें कि सबसे पहला कोलिजन मान के चलो ये हुआ, ये देखो ये मान के चलो ये सबसे पहली बार इससे टकराया, ठीक है। ये मान के चलो कि इससे मॉलिक्यूल ये आ रहा था, एक मिनट, ये यहां पे आके टकरा गया, टकरा गया। लेट से आपने इसको बोला कि भाई ये जीरो टाइम हो गया, ठीक। अब ये दोबारा से कब टकराएगा, दोबारा से कब टकराएगा, ये जीरो सेकंड में मान के उससे टकराया, तो पहले ये जाएगा एंड तक, हम ये अज्यूम कर रहे हैं बिल्कुल एंड तक जा रहा है, एक सिंगल मॉलिक्यूल अगर है तो ये पहले एंड तक गया और इसने डिस्टेंस ट्रेवल करी एल, फिर ये वापस आया और फिर टकराया, एक कोलिजन का दूसरा कोलिजन, तभी तो आप बोलोगे चेंज इन टाइम, मतलब एक, मतलब जैसे एक कोलिजन हुआ जीरो सेकंड पे, फिर अगला कोलिजन हुआ अगले सेकंड पे, तो दो कोलिजन के बीच में जो टाइम लग रहा है उसी को तो आपने बोला चेंज इन टाइम, समझे नाउ. तो पहले ये इस साइड गया एल डिस्टेंस, फिर वापस आया एल डिस्टेंस, तो टोटल डिस्टेंस कितनी हो गई टू एल डिस्टेंस, कितनी हो गई टू एल डिस्टेंस। तो देखिए जरा, तो चेंज इन टाइम का फॉर्मूला क्या है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो डिस्टेंस क्या टू एल, और क्या स्पीड है इसकी you x, समझे? तो यहां से क्या हो जाएगा, ये टू से ये टू कैंसिल होगा और ये ux पहुंच जाएगा ऊपर, तो हमारे पास कुछ इस तरीके से आ जाएगा। आप इसका स्क्रीनशॉट लें और फिर हम आगे बढ़ेंगे। देखिए जरा नाउ, तो फोर्स हमारे पास निकल के आ गया F is equal to m upon L into U x square. ठीक, चलिए अब हमने तो निकाल लिया फोर्स, हमें निकालना है प्रेशर। तो प्रेशर क्या होता है, force upon area, force upon area, area of wall, area of wall. Now अभी देखिए, अब फोर्स का फॉर्मूला ये रहा, एरिया मतलब एल स्क्वायर हो गया, इस एल स्क्वायर का इंटू इस एल से होगा तो ये बन जाएगा एल क्यूब, तो m upon L cube into U x square. इस एल क्यूब को आपने क्या लिखा, वॉल्यूम, एल क्यूब को क्या लिखा आपने, वॉल्यूम। तो भाई ये हो गया pressure is equal to mass upon volume into U x square, mass upon volume into U x square. Clear है? नाउ अभी आप ये समझो कि बेसिकली अभी तो हमने किस टर्म में बताया, अभी हमने बताया सिर्फ एक्स एक्सिस में अगर वेलोसिटी है तो। आप ये समझिए कि देखो जब कोई पार्टिकल जा रहा है किसी भी एक्सिस में तो उसके चांसेस जो है ये वो एक्स एक्सिस में जा सकता है, वो वाई एक्सिस में भी जा सकता है, वो जेड एक्सिस में भी जा सकता है, मतलब probability in all three axis is equal, समझे, is same. Now तो आपने क्या देखा कि अगर मैं देखो u is equal to मैंने क्या लिखा, u x i cap u y j cap plus u z k cap. अगर आई कैप क्या है, यूनिट वेक्टर, यूनिट वेक्टर का मतलब इसकी वैल्यू क्या होती है वन। तो अगर मैं इन दोनों का स्क्वायर कर दूंगा, इस साइड u का स्क्वायर तो u square, और अगर मैंने इसका स्क्वायर कर दिया तो आई स्क्वायर की वैल्यू वन होती है, जे स्क्वायर की वैल्यू वन, के स्क्वायर की वैल्यू वन, तो स्क्वायर की वैल्यू आ गई ये मेरे पास आ जाएगी। क्लियर है? नाउ तो यहां से मैं ये भी लिखता हूं कि u x, u y और u z ये तीनों सेम है। तो u square की वैल्यू मेरे पास आ, आ गई three times of u x square. तो u x की वैल्यू अगर मैं लिखना चाहूं इन टर्म्स ऑफ u, है ना, तो कितनी आ जाएगी, u square by three. तो u x जो है, u x मतलब x axis में जाने की जो प्रोबेबिलिटी है वो वन बाय थर्ड है फाइनल या मेन वेलोसिटी के। तो हमने उसी चीज को यहां पर u x के जगह हमने u square by three को पुट किया है। तो ये क्या बन गया, प्रेशर मास अपॉन वॉल्यूम। अभी देखो ये क्या है, ये सिंगल मॉलिक्यूल के लिए है। देखो यहां पे जो m दिया है ये this is for single molecule, single molecule, for single molecule. Rewind कर लेना एक बार, आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। नाउ अब देखो mass upon volume U square by three. अगर मेरे पास n number of molecules हैं तो मैं क्या करूंगा, n number of molecule में प्रेशर कितना लगेगा भाई, फर्स्ट मॉलिक्यूल है u one square, second molecule में u two square, third molecule में u three square. भाई सभी मॉलिक्यूल की जो प्रोबेबिलिटी होगी वो एक्स एक्सिस में जा रहा है कहीं भी, वो वन बाय थर्ड होगी ना। चलिए तो हमने ये लिखा, अगर मैं इन सबका m v by three common ले लेता हूं तो यहां बचेगा U one square plus U two square plus U three square, ऐसा बचेगा वेलोसिटीज का स्क्वायर। अब मैं अगर इसको आरएमएस वैल्यू के टर्म में लिखना चाहता हूं तो मैं एक काम करूंगा, अगर मैं इसका एन का डिवाइड कर दूं, किसका डिवाइड कर दूं, एन का डिवाइड कर दूं, तो ये मेरे पास एन का डिवाइड और एन का इंटू, क्योंकि अकेला एन का डिवाइड तो नहीं कर सकता, तो एन का डिवाइड कर दिया, एन का इंटू कर दिया, तो यहां से मैं इसको क्या लिख सकता हूं, you square या आरएमएस वैल्यू का स्क्वायर लिख सकता हूं। हाँ देखो, बोले सर आपने तो कहा था रूट लगेगा ना, तो भाई इसके रूट को हटा के मैंने इस साइड स्क्वायर लगा दिया ना, इसके स्क्वायर को हटा दूंगा तो वापस से यहां रूट लग जाएगा इस इस वाली वैल्यू पे, इस वाली वैल्यू पे, समझे? सिर्फ मैं इसकी बात कर रहा हूं, बात समझ में आ गई। तो अगर मैं इसको आरएमएस वैल्यू के टर्म में लिखना चाहता हूं तो मैं क्या करूंगा, तो मैं यहां पर आप देख रहे हैं, तो मैं यहां पर n का इंटू एन का डिवाइड कर दिया और मैंने इस पर्टिकुलर वैल्यू को क्या लिखा, u RMS का स्क्वायर। तो मैंने लिख दिया m into n upon three B, m into n upon three B. तो एक आप ये देखें कि अगर हम यहां पर देखें, ये n क्या है, यहां पे n है नंबर ऑफ मॉलिक्यूल। देखो n क्या है, n है नंबर ऑफ मॉलिक्यूल, n है number of molecule. Small n कब नंबर ऑफ मोल है, कब नंबर ऑफ मॉलिक्यूल है, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। क्लियर नाउ? तो अगर n number of molecule, अगर मैं इसको कैपिटल M के फॉर्म में लिखना चाहता हूं, भाई देखो तो ये क्या है, ये pressure exerted by gas on walls of container. बात समझ में आ रही, कितना होता है, one by three M N into U R M S square, one by three M N into U R M S square. आप इसी प्रेशर को ऐसे भी लिख सकते हैं, देखो एक मॉलिक्यूल का mass into total number of molecule, तो ये तो निकल के आ गया भाई टोटल मास कैपिटल एम, एक मॉलिक्यूल का मास एम और इसमें एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल, तो हो गया total mass into U R M S square. तो अब हम इसी फॉर्मूले को अलग अलग तरीके से लिखेंगे, अलग अलग तरीके से, बात ही बात ही। हाँ अब देखो, क्योंकि हम इसको बहुत तरीके से लिख सकते हैं। अपॉन में देखो, अपॉन में वॉल्यूम भी है, है capital M N upon volume है, तो हम इसको अपॉन वॉल्यूम लिखा है, तो हम इसी चीज को जो है डेंसिटी के फॉर्म में भी लिख सकते हैं। हाँ बात को समझना, देखिए जरा, तो अभी मैं इसको लिखूंगा, देखो तो डेंसिटी का मतलब क्या है, total mass of gas upon volume of gas. तो ये मैंने बना दिया, देखो यहां से बन जाएगा, देखो मास अपॉन वॉल्यूम को मैंने रो लिख दिया डेंसिटी, तो डेंसिटी का जो है यहां से फॉर्मूला बन गया one by three rho into U R M S का स्क्वायर। तो this is what pressure per unit volume, this is what pressure per unit volume. बताइए जरा, क्लियर हो रहा है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? फॉर्मूले आप याद रखेंगे, क्या फॉर्मूला है, one by three M N into U R M S square upon V.
M N को आप कैपिटल एम मतलब टोटल मास लिखते हैं, अपॉन में वी मतलब पर यूनिट वॉल्यूम, तो एम वाई वी क्या हो जाएगा, डेंसिटी। याद रखो इन चीजों को, याद रखो, समझे। थोड़ी सी प्रैक्टिस करो, दिमाग में जो फॉर्मूले की इमेज बनाओ अपने आप बनेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें, समझे। लेकिन अगर आपने कहा कि सर अरे सर फॉर्मूले में दिक्कत हो रही है, गड़बड़ हो रही है, बड़ी दिक्कत आ जाएगी फिर तो। आप चीजों को याद रखें, आंखें बंद करो और याद करो one by three M N into M N to U R M square upon volume, M into N, M क्या है एक वॉल्यूम का मास, एन क्या है नंबर ऑफ मॉलिक्यूल, तो एम इंटू एन हो गया टोटल मास, अपॉन में है वॉल्यूम मतलब वॉल्यूम, तो total mass upon volume rho हो गया, तो one by three rho U R M square, this is what pressure per unit volume. तो भाई अगर आप इन चीजों को याद रखेंगे तो आपको आसान लगेगा। अगर आपने ऐसे करा अरे सर मर गया मैं तो, बहुत भयंकर फॉर्मूले हैं, तो तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी ना। आप चाहो उसका स्क्रीनशॉट लो बढ़िया से, है ना, और नोट्स तो आपको मिल ही जाएंगे, पीडीएफ पूरी मिल जाएगी, आप इसको जो है तरीके से देखो, यहां से स्क्रीनशॉट ले लो, वन टू थ्री ले लिया, वन टू थ्री ले लिया होगा, वन टू थ्री ले लिया होगा, वन टू थ्री ले लिया होगा। अभी हम आगे बढ़ जाते हैं और अब हमें समझना है kinetic energy of one molecule. तो भाई बड़ी सिंपल सी बात होती है, अगर मेरे पास एक मॉलिक्यूल है तो काइनेटिक एनर्जी, आप इन चीजों समझो, ये फॉर्मूले आपके काम आएंगे, आप इसको समझिए बढ़िया से। देखो अगर मेरे पास एक मॉलिक्यूल है तो इसका फॉर्मूला बनता है half m into V square या वेलोसिटी का स्क्वायर। अगर मुझे एवरेज वैल्यू निकालनी है या kinetic energy of n molecule, चलो तो अगर मुझे यहां पर काइनेटिक एनर्जी की बात कर रहा हूं, किसकी बात कर रहा हूं, काइनेटिक एनर्जी की बात कर रहा हूं। हाँ, तो अब अगर मुझे, मेरे पास बहुत सारे मॉलिक्यूल हैं, क्या है देखो आरएमएस काइनेटिक एनर्जी नहीं होती, RMS kinetic energy, kinetic energy average ही होती है, ठीक है। नाउ तो अभी आप समझो कि अगर मुझे एक मॉलिक्यूल, एक सिंगल मॉलिक्यूल की काइनेटिक एनर्जी निकालनी है तो उसके पास ऑब्वियस सी बात है एक ही वेलोसिटी होगी। लेकिन अगर मुझे, लेकिन अगर मुझे निकालनी है आरएमएस, मतलब मुझे निकालनी है एवरेज काइनेटिक एनर्जी, या कहूं कि एन मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी, चलो मैं यहां पे एवरेज टर्म हटा देता हूं, मान के चलो एक बार को, ठीक है। अगर मुझे एन मॉलिक्यूल की काइनेटिक एनर्जी निकालनी है तो एम की एक सिंगल मॉलिक्यूल मास तो रह गई, लेकिन अगर एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल है तो वहां पर एन का इनटू हो जाएगा, और अगर एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल है तो उन सबकी वेलोसिटी अगर मुझे पिक करनी है तो कौन सी वेलोसिटी लूंगा, आरएमएस वेलोसिटी लूंगा। तो हाफ एम के प्लेस पर हो गया एम, और बहुत सारे मॉलिक्यूल इसलिए एम एन, और क्योंकि जो है काफी सारे मॉलिक्यूल है तो उनकी आरएमएस वैल्यू पुट करी जाती है, तो ये हो गया यू आरएमएस का स्क्वायर। तो हमारे पास जो फॉर्मूला हो जाएगा average kinetic energy per unit volume, अगर मुझे पर यूनिट वॉल्यूम में चाहिए तो यहाँ पे वॉल्यूम का डिवाइड कर दूंगा, तो एम एन बाय we जो हो जाएगा that will be rho. तो आप ये समझो कि एवरेज काइनेटिक एनर्जी, इसको हम क्या बोलते हैं, एवरेज काइनेटिक एनर्जी। तो average kinetic energy per unit volume, per unit वॉल्यूम कितना हो गया, half rho U R M S square. और आपने यहां देखा कि प्रेशर पर यूनिट वॉल्यूम कितना हो गया, हाँ one by three rho U R M square हो गया। नाउ तो अगर मैं इनको, अगर मैं यहां पे प्रेशर और एवरेज काइनेटिक एनर्जी के बीच में या प्रेशर और काइनेटिक एनर्जी के बीच में रिलेशन निकालना चाहूं तो किस तरीके से वो रिलेशन मैं एस्टेब्लिश यहां पर करूंगा। तो आप यहां पर देखेंगे show that pressure exerted by a gas is two by three of kinetic energy per unit volume. तो आपने क्या देखा कि pressure per unit volume is one by three rho V square, ठीक, average kinetic energy per per unit volume is one by two rho U U R M square, है ना, we square मतलब वेलोसिटी का स्क्वायर मैं बोल रहा हूं यहाँ पे। आओ, अगर मुझे प्रेशर और एनर्जी का यहाँ पे डिवाइड कर दूंगा तो प्रेशर का फॉर्मूला, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला, इन दोनों का डिवाइड हो जाएगा, तो यहाँ पे बचेगा P by E is equal to two by three. अब P is equal to by three E में लिख सकता हूं। तो ये चीज याद रखो, ये फॉर्मूला बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि pressure per unit volume is equal to by three of average kinetic energy. समझ गए बात, समझो, P is equal to by three E या टू ई बाय थ्री, इस इस फॉर्मूले का यूज होगा। Hence pressure exerted by gas is two by three times of average kinetic energy per unit volume. I hope आपको समझ में आ रहा होगा, यहाँ पे क्लियर है। चलिए भाई आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ये प्रेशर और काइनेटिक एनर्जी में रिलेशन हो गया गैसेस में कि ये जो प्रेशर जो एक्सर्ट करती है कोई भी gas, this is two by three times of average kinetic energy possessed by this gas, ठीक है, पर यूनिट वॉल्यूम। नाउ तो अभी हमें क्या बताना है कि kinetic energy interpretation of temperature, मतलब काइनेटिक एनर्जी किस तरीके से टेम्परेचर पर डिपेंड करती है। तो यहाँ पे अलग अलग भांति भांति के जो रिलेशंस हैं ये हमें यूज में लेकर के आने होते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर पहले तो आपको ये कंफ्यूजन में नहीं होना है कि नंबर ऑफ मोल्स कहाँ लिखे हैं, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कहाँ लिखे हैं। अगर आप इनकी कंफ्यूजन में हो तो आराम से ठंडे दिमाग से काम करेंगे, सब बन जाएगा। घबरा घबरा करके, हड़बड़ा करके चीजों को पढ़ेंगे तो कुछ नहीं हो पाएगा। समझ में आ रही चीजें? आप चीजों को समझो, कुछ बेसिक फॉर्मूले जो हमने पढ़े हैं उनको ध्यान में रखो। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, क्या बताया था सर? मैंने आपको स्टार्टिंग बताया कि ये देखो, ये रिलेशन कभी नहीं भूलना, ये रिलेशन बहुत बार काम आएगा। क्या काम आएगा कि आर बाय एन ए क्या होता है, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट, ठीक है। और हमने क्या समझ लिया, और हमने समझा कि एन बाय एन ए क्या होता है, total number of molecule upon Avogadro number होता है नंबर ऑफ मोल। प्लस सर ये काम बीच में बता रहे हो, यही काम आएंगे आपको। N is small, number of mole is equal to capital N by capital N A. Capital N ज्यादातर हम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स के लिए यूज करते हैं, स्मॉल एन हम नंबर ऑफ मोल्स के लिए यूज करते हैं, लेकिन कहीं भी कुछ भी यूज हो सकता है। आपको अच्छे से बढ़िया से दिमाग लगा के समझते हुए सोचते हुए चलना है, चलना है। एक मिनट, चलिए, तो यहां पर हम आ गए काइनेटिक एनर्जी इंटरप्रिटेशन पढ़ रहे थे, मतलब काइनेटिक एनर्जी और टेम्परेचर का क्या रिलेशन होने वाला है। तो देखिए जरा, हमने क्या जानते हैं कि पीवी इज इक्वल टू क्या होता है, आरटी। एक मोल ऑफ गैस की बात कर रहे हैं, किसके लिए, वन मोल ऑफ गैस।
वन मोल कितना होता है? Six point zero two three ten to power twenty three जो मॉलिक्यूल्स हैं वो एक मोल ऑफ गैस में होते हैं, उसको हम बोलते हैं वन मोल। ठीक है ना। अभी देखिए तो हमने क्या लिखा कि ये जो प्रेशर है ये टू बाय थर्ड है एवरेज काइनेटिक एनर्जी की, तो पी के प्लेस पर हमने लिखा टू बाय थ्री। यहां पे हम समझ रहे हैं काइनेटिक एनर्जी और टेम्परेचर का क्या रिलेशन होने वाला है, मतलब काइनेटिक एनर्जी टेम्परेचर वेलोसिटीज का क्या रिलेशन होने वाला है। ठीक ना, अभी समझिए तो यहां पर देखो कि आरटी को हमने लिखा आरटी, ठीक चलेगा। हाँ, अभी आप ये देखो कि यहां पर जो है ना, यहां पर टू बाय थ्री तो ठीक है। अब आप ये जानते हो कि अगर मुझे बताना है कि टू बाय थ्री ये काइनेटिक एनर्जी चलेगा, अभी जो काइनेटिक एनर्जी है मैं इसको क्या लिखता हूं, एवरेज काइनेटिक एनर्जी क्या लिखता हूं भाई देखो एक मॉलिक्यूलर काइनेटिक एनर्जी होगी तो वन बाय टू एम और ये मैं वेलोसिटी का स्क्वायर कर दूंगा। अगर बहुत सारे मॉलिक्यूल हैं तो मैं देखूं कितने मॉलिक्यूल हैं, मैंने कहा एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल। अगर मैं एन को नंबर ऑफ मॉलिक्यूल को कैपिटल एन से दिखा रहा हूं, क्योंकि यहाँ पे वन मोल दिखाया वो स्मॉल एन होगा, तो मैंने यहां बताया एम इंटू एन। तो अगर मेरे पास ध्यान से देखो एक बार फिर एक मॉलिक्यूल की बात कर रहा हूं हाफ एम you square, अगर मेरे पास एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल है तो capital N into U square. अगर एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल है तो भाई ऑब्वियस सी बात है उन सभी की वेलोसिटी अलग अलग होने के कारण से मैं यहाँ पे आरएमएस वैल्यू लूंगा। तो काइनेटिक एनर्जी के प्लेस पे या इस एनर्जी के प्लेस पे मैंने ये फॉर्मूला रख दिया और यहाँ पे एन का बता दिया कैपिटल एन, ये है नंबर ऑफ मॉलिक्यूल। मैं स्क्रीन से बाहर चला जाऊं तो भाई आपको चीजें समझनी है, समझे, मेरी सिर्फ आवाज पे ध्यान रखना है आपको। देखो तो ये इतना हो गया। अभी समझिए बी के प्लेस पे मैंने बी को पुट किया, ऐसा कर सकते हैं ना। तो ये टू से ये टू कट जाएगा और ये बचेगा one by three capital M into N, ये हो गया टोटल मास। तो total mass into U R M square, this is your R T. समझ में आ रही है बात? चलिए तो यहां पर देखो, यहां पर अगर मैं सिंपल यू आर एम एस का स्क्वायर निकाल रहा हूं तो इनको सेपरेट करने के बाद बन जाएगा three R T by capital M, where capital M is total mass of gas. U R M S की ओनली वैल्यू बचेगी root under root three R T by capital M. तो यहां से यू आर एम एस जो हो जाएगा that means R M S value is, ये जी सारी चीजें कांस्टेंट है ना, तो this is directly proportional to temperature. तो अगर जो आरएमएस वैल्यू जो है ये टेम्परेचर के अंडर रूट ऑफ टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो फिर काइनेटिक एनर्जी भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ही होगी। एक बात चलिए ना, तो अभी आप यहां पर समझो कि ये जो टेम्परेचर है ये एब्सोल्यूट टेम्परेचर है। क्या टेम्परेचर है? एब्सोल्यूट टेम्परेचर मींस ये केल्विन में आपको लेना है। क्लियर है? आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं, इनको आपको ध्यान रखना है। तो यहां से आप क्या समझ रहे हो कि जो आरएमएस वैल्यू जो है ये किस पे डिपेंड कर रही है? ये टेम्परेचर पे डिपेंड कर रही है। किस पे डिपेंड कर रही है? ये टेम्परेचर पे डिपेंड कर रही है। क्लियर है? चलिए यहां पर आपको एक नोट पॉइंट मैं बता दूं कि टेम्परेचर is kept constant, अगर टेम्परेचर कांस्टेंट रखा तो जो आरएमएस वैल्यू जो है, क्या आरएमएस वैल्यू यूआरएमएस जो होने वाली है, अगर आपने टेम्परेचर कांस्टेंट रखा तो RMS value will always be constant irrespective of pressure and volume. चलो मैं प्रेशर लिख देता हूं, है ना। अगर आपने टेम्परेचर को कांस्टेंट रखा है तो प्रेशर में कुछ भी, सॉरी क्या बोला, टेम्परेचर में अगर आपने कांस्टेंट रखा है तो आरएमएस वैल्यू सिर्फ टेम्परेचर पर डिपेंड करेगी। अगर आ, फिर आप भले ही प्रेशर को बढ़ाओ घटाओ कोई फर्क नहीं पड़ता, it is directly proportional to under root T, तो कोई दिक्कत नहीं है, प्रेशर को बढ़ाओ या घटाओ, समझे, ठीक है। तो चलिए अभी हमें समझना है नेक्स्ट टॉपिक जो है that is degree of freedom. देखो क्या होता है कि जब आप किसी गैस को हीट करते हैं, जब हीट करते हैं मतलब उसको एनर्जी देते हैं, तो जो भी एनर्जी है वो सारी की सारी एनर्जी काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में एब्जॉर्ब होती है, क्योंकि आइडियल गैस के पास पोटेंशियल एनर्जी जीरो होती है। क्यों? क्योंकि उसके मॉलिक्यूल के बीच में कोई भी अट्रैक्शन फोर्स ही नहीं लग रहा है। आइडियल गैस के बारे में तो यही कहा जाता है ना कि उसके गैस मॉलिक्यूल के बीच में जो अट्रैक्शन फोर्स है ये कैसा है, रिपल्सन फोर्स है कैसा है, जीरो है। तो उन गैस मॉलिक्यूल के बीच में किसी भी तरह का अट्रैक्शन रिपल्सन फोर्स नहीं है। दैट्स वाई वी से कि आइडियल गैस के जो मॉलिक्यूल है उनके पास पोटेंशियल एनर्जी जीरो है, तो जो भी एनर्जी है वो सारी की सारी काइनेटिक एनर्जी है। तो जब हम किसी भी गैस को हीट करते हैं, that means जब हम उसको एनर्जी देते हैं, तो जो एनर्जी होती है that is totally absorbed in the form of kinetic energy. अब कुछ मॉलिक्यूल्स के पास जो काइनेटिक एनर्जी होती है, ये कुछ के पास तीन टाइप की होगी, किसी के पास पांच टाइप की होगी। जैसे कि सर मैं आपको बताता हूं, जैसे मान के चलो बेसिकली काइनेटिक एनर्जी तीन टाइप की होगी। कैसे? या तो कोई मॉलिक्यूल ट्रांसलेशनल मोशन करेगा, या रोटेशनल मोशन करेगा, या वाइब्रेशनल मोशन करेगा। Vibrational motion very very high temperature पे होता है, नॉर्मल टेम्परेचर पे नहीं होगा, है ना। तो बेसिकली हम ये बोल सकते हैं कि जब भी आप किसी गैस को हीट करेंगे या एनर्जी देंगे तो this energy is absorbed in the form of kinetic energy. तो भाई कितने तरीके से, कितने तरीके से ये एब्जॉर्ब होगी, दैट तरीके, that number of तरीके is called degree of freedom. हाँ, आप ऐसे बता सकते हैं कि जैसे हमारे पास अलग अलग टाइप के मॉलिक्यूल हैं, मोनोएटॉमिक, डायएटॉमिक, ट्राइएटॉमिक। ट्राइएटॉमिक मतलब पॉलीएटॉमिक वाले केस को हम ले लेते हैं, मतलब बहुत सारे मॉलिक्यूल जो एटम से मिलकर के अगर एक मॉलिक्यूल बन रहा है तो देखो अब हम बात करेंगे जैसे कि मोनोएटॉमिक गैस की। मोनोएटॉमिक गैस, अब पहले तो मैं आपको जनरल सेंस में बता दे रहा हूं, उसके बाद हम फॉर्मूला इसका समझ लेते हैं। देखिए जरा, तो अब मान के चलो मेरे पास एक मोनोएटॉमिक गैस है, जैसे कि हीलियम हो गई। अब अगर मैं इस हीलियम मॉलिक्यूल की बात कर रहा हूं, हीलियम मॉलिक्यूल की बात कर रहा हूं, तो ये हीलियम मॉलिक्यूल जो है ये ऐसे एक्स एक्सिस में जा सकता है, ये जेड एक्सिस में जा सकता है, ये वाई एक्सिस में जा सकता है। तो उसके ट्रांसलेशनल मोशन कितने हो गए? इसके ट्रांसलेशनल मोशन हो गए थ्री, इसके पास थ्री ट्रांसलेशनल मोशन हो गए।
ठीक है, तो उसकी जो काइनेटिक एनर्जी जो होगी भाई पूरी एनर्जी काइनेटिक एनर्जी है, तो भाई तीन ट्रांसलेशनल मोशन इसके पास हो गए। ठीक है, अब मैं देख रहा हूं कि ये कौन सा कौन सी एक्सिस में और घूम सकता है। तो अगर मैं कहूं एक सिंगल मॉलिक्यूल है जो कि बहुत छोटा सा है, ये रोटेशन करेगा तो क्या इसका मतलब स्पिन ये करेगा तो क्या इसका साइज ही भाई बहुत ज्यादा ही छोटा है, इसका साइज बहुत ज्यादा छोटा है तो भाई इसकी स्पिन इग्नोर हो जाएगी। देखो इसके साइज के कंपैरिजन में डिस्टेंस बहुत ज्यादा ट्रेवल कर सकता है, तो हम इसकी जो ट्रांसलेशनल वाली जो एनर्जी है उसको तो एब्जॉर्ब, उसको तो हम जो है इग्नोर नहीं करेंगे ये वाली डिस्टेंस को, जबकि अपनी ही जगह पे ये घूमेगा स्पिन करेगा तो इसको हम इग्नोर कर सकते हैं क्योंकि ये नोटिस ही नहीं होगा, है ना। बात समझ में आ रही है? तो हम क्या बोलेंगे, मोनोएटॉमिक गैस में ये तीन तरीके से एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है, एक्स, वाई और जेड एक्स में, तो इसके पास तीन डिग्री ऑफ फ्रीडम है। क्लियर है? तीन तरीके से ये आजाद घूम सकता है। क्लियर है? नाउ अभी देखिए, अगर हम बात करें डायटोमिक गैस की, किसकी? डायटोमिक गैस, जैसे कि ऑक्सीजन ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल हो गए, ऑक्सीजन ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल हो गए। ठीक, अब आप देखो ये दो ऑक्सीजन है, अभी क्या हो रहा है, अब अगर मैं बात करूं इसकी तो ये कितने तरीके से ये मोशन कर सकता है। देखो तो यहां पर क्या हो रहा है कि ये ये एक्स में जा सकता है, ये जेड में जा सकता है, ये वाई में मोशन कर सकता है। क्लियर है? और ये ऐसे है तो ये ऐसे घूम सकता है, इस तरीके से ऐसे घूम सकता है, ये ऐसे भी घूम सकता है, तीन और दो पांच हो गए। अगर ये ऐसे घूमेगा, ऐसे घूमेगा तो इसकी जो रेडियस होगी बहुत ज्यादा ही छोटी हो जाएगी, इसलिए हम ये वाले एक्सिस को इग्नोर करेंगे। तो यहां पर कितने डिग्री ऑफ फ्रीडम, तो यहां पर हो गए फाइव डिग्री ऑफ फ्रीडम। ये पांच तरीके से एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है। क्लियर? यहां पर आपने क्या देखा कि एक टाइप का मोशन रेस्ट्रिक्टेड है, एक टाइप का मोशन, ये वाली स्पिन क्या है, रेस्ट्रिक्टेड है। क्लियर? नाउ तो फॉर्मूला भी हम बना देंगे। अब ट्राई एटॉमिक में भी दो टाइप के मॉलिक्यूल होते हैं, एक होता है लीनियर और एक होता है नॉन लीनियर। जैसे मान के चलो कोई मॉलिक्यूल इस तरीके का है, कोई मॉलिक्यूल इस तरीके का है, ठीक, ये लीनियर हो गया, और कोई मॉलिक्यूल, ये मैं ऑक्सीजन नहीं बनाया, मैंने सिंपल एक मॉलिक्यूल को यहाँ पे एटम, तीन एटम को रिप्रेजेंट करा है, ठीक है। नाउ अभी आप समझो ये लीनियर मॉलिक्यूल है और ये नॉन लीनियर मॉलिक्यूल हो गया। अभी आप यहां पर देखो कि जैसे यहां पर क्या होता है आ, कि इसमें रेस्ट्रिक्शन कितनी है, रेस्ट्रिक्शन देखो तो यहां पर क्या है ना कि इसे ये एक्स एक्सिस में ऐसे घूम सकता है, ये वाई में से घूम सकता है और जेड में घूम सकता है। क्लियर है? ये रोटेशन की बात करें तो रोटेशन भी ये कर सकता है, लेकिन इसमें कितनी रेस्ट्रिक्शन है, तो यहां पर ये एक रेस्ट्रिक्शन है, बॉन्ड लगी है, और ये यहां पर एक रेस्ट्रिक्शन है। ठीक, यहां पर रेस्ट्रिक्शंस कितनी है, ये एक दो और ये तीन रेस्ट्रिक्शन है। तो फॉर्मूला जो बन जाता है ना, फॉर्मूला बना लेते हैं। फॉर्मूला कैसे बनेगा, तो फॉर्मूला बना लो, सिंपल फॉर्मूला बनाए।
देखो फॉर्मूला होता है थ्री एन माइनस आर। कितने रेस्ट्रिक्शंस हैं, कितने उसमें ये मोशन नहीं कर पा रहा है, क्लियर। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे देखिए थ्री एन, इसमें क्या है, इसमें तो कोई जैसे मोनोएटॉमिक है तो मोनोएटॉमिक के लिए वन और रेस्ट्रिक्शन है जीरो, तो भाई क्योंकि ये तो सब जा, जा सकता है, तो यहाँ पे आंसर क्या आ गया, मोनोएटॉमिक के लिए थ्री। ठीक, डायटोमिक की बात करें तो थ्री, डायटोमिक है तो टू माइनस, यहाँ पे रेस्ट्रिक्शन कितनी है, एक है ना, डायटोमिक रेस्ट्रिक्शन वन है, तो यहाँ पे देखो ये कितना हो जाएगा, इसके लिए फाइव आ गया। अब देखो इसमें, देखो इसमें लीनियर की बात करें, लीनियर, तो लीनियर में आप देखिए तो थ्री इंटू ट्राइएटॉमिक है तो थ्री माइनस, लीनियर में दो रेस्ट्रिक्शन है तो three into three minus two कितना हो गया, थ्री थ्री नाइन और ये सेवन। तो लीनियर में डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी हो जाएगी, seven degree of freedom. Non linear में देखो, नॉन लीनियर में तो नॉन लीनियर में आप यहाँ पे देखो तीन रेस्ट्रिक्शंस अगर हो रही हैं तो three into three minus three is equal to यहाँ पे कितना हो गया सिक्स। तो नॉन लीनियर में जो डिग्री ऑफ फ्रीडम हो जाएगी ये कितनी हो जाएगी, सिक्स डिग्री ऑफ फ्रीडम हो गई। तो इस तरीके से आप डिग्री ऑफ फ्रीडम डायरेक्ट यहां से फॉर्मूले से कैलकुलेट करेंगे, फॉर्मूले से। ठीक, ट्राइएटॉमिक तो आप ध्यान रखें, नॉन लीनियर में तीन रेस्ट्रिक्शन लगाओ, आर की वैल्यू थ्री है, ठीक है, जिसको आप कांस्टेंट ही बोलते हैं, यहाँ पे जो है मोशन कॉन्स्ट्रिक्टेड है, और यहाँ पे लीनियर में टू ले लो, क्लियर है नाउ। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम का जो फॉर्मूला है वो हमने क्या निकाला था, डिग्री ऑफ फ्रीडम का फॉर्मूला है हमारे पास थ्री एन माइनस आर। ठीक, चलिए अभी यहां पर क्या होता है कि इंटरनल एनर्जी ऑफ मॉलिक्यूल, अब जो भी आप एनर्जी दे रहे हैं मॉलिक्यूल को, ये डिग्री ऑफ फ्रीडम के के तरीके से, मतलब अगर मुझे डिग्री ऑफ फ्रीडम पता है तो यहां से मैं internal energy of molecule find out कर सकता हूं। फॉर्मूला क्या है देखिए जरा, energy is equal to N, N है यहां पर नंबर ऑफ जो है mole, number of mole, one mole अगर गैस है तो देखिए जरा, तो एन एफ, एफ है यहाँ पे डिग्री ऑफ फ्रीडम, एफ क्या है degree of freedom, R universal gas constant और ये टी टेम्परेचर है और टू, ये फॉर्मूला होता है। एनर्जी फॉर्मूला क्या है, N F R T by two. तो अगर मोनोएटॉमिक गैस है तो आप क्या करेंगे यहां पर, पहले तो मोनोएटॉमिक गैस के लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम की वैल्यू कितनी होती है, थ्री, और नंबर ऑफ मोल क्या है, वन ले रहे हैं, क्योंकि देखो यहां पे मुझे मोनोएटॉमिक को देख के वन टू थ्री नहीं पुट करना है, बोलो मोनोएटॉमिक है तो वन ले लूंगा, नहीं, क्योंकि मैं ऑलरेडी निकाल चुका हूं ना कि मोनोएटॉमिक के लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम थ्री होता है, तो मैंने यहां पे क्या किया, एफ के प्लेस पर थ्री पुट किया, आर के प्लेस पर आर पुट किया, टी के प्लेस पर टी पुट किया, अपॉन में टू, और क्योंकि वन मोल की बात कर रहा हूं तो ये आ रहा है मेरे पास वन।
तो एनर्जी जो इंटरनल एनर्जी है मोनोएटॉमिक गैस की, that is three R T by two. इसी तरीके से डायटोमिक का डिग्री ऑफ फ्रीडम हो रहा है इतना, तो five R T by two. In the same way, in the same way linear, linear molecule के पास मैंने क्या देखा कि डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी है सेवन, तो यहां पे मैंने पुट किया सेवन आर टी बाय टू। और नॉन लीनियर मॉलिक्यूल के पास कितना है, ये डिग्री ऑफ फ्रीडम है सिक्स, तो सिक्स आर टी बाय टू, और यहां पर क्या हो जाएगा सिक्स का टू से डिवाइड हो जाएगा तो ये बचेगा थ्री आर टी। तो इस तरीके से आपने इंटरनल एनर्जी को कैलकुलेट करा विद रिस्पेक्ट टू दिस। अब इसी फॉर्मूले को तो अभी हमें ना energy of monoatomic, diatomic and triatomic terms को समझना है इन टर्म्स ऑफ मॉलिक्यूल्स, है ना। अभी हमने मोल्स के टर्म में जाना, मॉलिक्यूल्स में देखो कैसे समझते हैं। देखिए अभी आपने क्या देख लिया कि भाई इस तरीके से आपने एनर्जी निकाली इन टर्म्स ऑफ मॉलिक्यूल। अब मोनोएटॉमिक डायटोमिक के लिए क्या केस बनने वाला है, तो लेट्स से अगर मैं अगर मैं बात कर रहा हूं मोनोएटॉमिक गैसेस की, किसकी, मोनोएटॉमिक गैसेस की, ठीक। तो मोनोएटॉमिक गैस के लिए मैं वन टू थ्री नहीं पुट कर रहा हूं, क्योंकि मुझे पता है कि मोनोएटॉमिक गैस के लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होता है, डिग्री ऑफ फ्रीडम होता है थ्री। तो इसके लिए जो फॉर्मूला बन जाएगा that will be capital N के प्लेस पर क्या आ जाएगा, वन मॉलिक्यूल है तो वन आ जाएगा, और भाई एफ के प्लेस पर आ जाएगा थ्री, के बी बोल्ट्जमैन के प्लेस पर के बी आ जाएगा, और टी के प्लेस पर आ जाएगा टी, अपॉन में आ जाएगा टू। तो ये हो गई एनर्जी। अब आप ये समझो कि ये तो हो गई एक मॉलिक्यूल के लिए, वन मॉलिक्यूल के लिए, लेकिन आप मुझे बताइए कई बार आपको मोलर स्पेसिफिक हीट वगैरह निकालनी होती है ना, तो अगर मुझे बताना है कि एक मोल में कितने मॉलिक्यूल होते हैं, तो अगर मुझे बताना है कि भाई एक मॉलिक्यूल, एक मोल में कितने मॉलिक्यूल, तो वन मोल में होते हैं Avogadro number of molecule, N A molecule होते हैं, ठीक। आप समझो इसको जरा सा। तो मैं कभी भी मुझे अगर वन मोल में मॉलिक्यूल्स पुट करना होता है ना, तो मैं इसको लिख देता हूं six point zero two three into ten to the power twenty three molecules, ठीक है ना, ये होता है ना। अब आप ये समझो कि भाई मुझे ये वैल्यू पुट नहीं करनी, मुझे फॉर्मूला बनाना है एन ए वगैरह के टर्म्स में। तो देखो क्या होता है, मैं यहां पे पुट करूंगा F is equal to three है, तो अभी देखो एनर्जी का फॉर्मूला क्या बन जाएगा, E is equal to three K B into T upon में हो गया टू। ये फॉर्मूला है मॉलिक्यूल के लिए, लेकिन इसमें ये तो एक ही मॉलिक्यूल के लिए फॉर्मूला है। अगर मुझे एवोगैड्रो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल के लिए फॉर्मूला निकालना हो, मतलब एक मोल में जितने मॉलिक्यूल होते हैं उसके लिए अगर मुझे फॉर्मूला निकालना है, तो मैं यहां पर कर दूंगा एन ए का मल्टीप्लाई, ठीक है। तो यही एनर्जी जो हो जाती है, तो आप ये समझो ये मैंने क्यों किया है। एन ए क्या है, number of molecule, number of molecule in one mole. तो कभी मुझे मोलर एनर्जी निकालनी है, क्या निकालनी है, मोलर एनर्जी, तो ये हो जाती है मेरे पास मोलर एनर्जी, ठीक, चलो तो यहां पे समझो, तो E is equal to three KB by T, Boltzmann के टर्म्स में इस तरह से फॉर्मूला बन रहा है। अब आप यहां पे देखें कि केबी इंटू एन ए क्या होता है, कैपिटल आर होता है, तो E is equal to ये बन जाएगा three by two R T. KB into T क्या होता है, capital KB into N A क्या होता है, कैपिटल आर। तो मोनोएटॉमिक के लिए three by two R T, ये क्या हो गई एनर्जी, कौन सी एनर्जी है, मोलर एनर्जी, मोलर एनर्जी। ठीक ना। अब डायटोमिक के लिए देख लेते हैं, डायटोमिक के लिए देखिए, डायटोमिक के लिए क्या बनेगा, देखो जरा, डायटोमिक, डायटोमिक के लिए देखो, अब जैसे हमने ये निकाला है सब कुछ वैसे ही रहेगा। ये यहां पे डिग्री ऑफ फ्रीडम डायटोमिक में कितनी होती है, फाइव, तो यहां पे मैं सिंपल क्या करूंगा, five K B by T by two, और यहां पे तो आप ये देखो E is equal to five K B Boltzmann constant, five K B by T into, ये तो किसके लिए हो गया बताओ, ये हो गया वन मॉलिक्यूल। पूरा लिख रहा हूं आसान भाषा में ताकि आपको समझ में आए, कंफ्यूजन नहीं हो, बाकी इन चीजों में कंफ्यूजन बहुत हो जाती है। तो ये तो हो गया वन मॉलिक्यूल के लिए। अगर मुझे वन मोल में जितने मॉलिक्यूल होते हैं उसके लिए चाहिए तो five by two K B into T, और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा, अगर मैं इसमें एन ए का इंटू कर दूं, एन ए का, तो ये हो जाएगा molecules in one mole, molecules in one mole, मतलब मॉलिक्यूल के टर्म में हो गया, और एक मोल के बराबर मॉलिक्यूल हमने ले लिए। इसमें केबी इंटू एन को क्या लिख सकते हैं, आर, तो five by two R T, ये हो गई एनर्जी ऑफ डायटोमिक गैस। अब कौन सी एनर्जी है, मोलर एनर्जी, और इसी को बोलता हूं इंटरनल एनर्जी। अब आपको मुझे कमेंट सेक्शन में ट्राई एटॉमिक गैस के लिए, किसके लिए, tri atomic gas, triatomic gas में से भी सिर्फ लीनियर के लिए मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है, लीनियर, चलो लीनियर और एंड नॉन लीनियर के लिए बताना। ये आपका इतना होमवर्क है और आप मुझे कमेंट सेक्शन में इस होमवर्क का आंसर देंगे, मैं आपका वेट करूंगा। मैं अगर यहां तक पहुंचा हूं तो आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप कमेंट सेक्शन मुझे लिख के बताएं, एक स्टूडेंट या एक हजार स्टूडेंट, मैं सभी के कमेंट्स को पढ़ूंगा। आप जरूर से कमेंट सेक्शन में मुझे इसका आंसर बताएं ताकि मुझे पता पड़ पाएगा कि आप यहां तक आए हैं, तो कम से कम आपके में काम आ पाए, इसलिए आपका इंडिविजुअल कमेंट मुझे जरूर से चाहिए, टाइम स्टैम्प करके मुझे जरूर से बताना, हाँ कमेंट सेक्शन में। चलिए, तो ये आपका होमवर्क है, ट्राइएटॉमिक गैस की इंटरनल एनर्जी क्या होगी, मोलर। ठीक, अभी क्या होता है ना, यहां पर एक और टर्म आ जाता है स्पेसिफिक हीट। क्या आ जाती है, स्पेसिफिक हीट। तो स्पेसिफिक हीट आ जाएगा, तो चलो यहां पर अपन समझ लेते हैं स्पेसिफिक हीट को।
ठीक, देख लेते हैं specific heat, specific heat, specific heat. Now अब देखो तो स्पेसिफिक हीट समझना है, मोनोएटॉमिक, फिर से एक और होमवर्क मिलेगा आपको। हाँ, तो मोनोएटॉमिक गैस की स्पेसिफिक हीट, मोनोएटॉमिक गैस की स्पेसिफिक हीट देखो, तो आप ये मान के चलिए कि यहां पर ना सबसे पहले हम देख लेते हैं कांस्टेंट वॉल्यूम पे देख लो, एट कांस्टेंट वॉल्यूम चलो हमने निकाल दिया है, ठीक ना। तो आपको अगर निकालना है सीवी, क्या निकालना है, स्पेसिफिक हीट एट सीवी, तो इसका फॉर्मूला होता है change in internal energy with change in temperature. देखो क्या होता है, देखो मैं आपको बताऊं कि जो भी आप हीट देते हैं, जो भी आप हीट देते हैं कांस्टेंट वॉल्यूम पे, तो वॉल्यूम जब वॉल्यूम कांस्टेंट होता है तो जो भी हीट दी जाती है वो पिस्टन को तो ऊपर उठा नहीं पाएगी, वो सिर्फ क्या करेगी, वो इसकी एनर्जी को ही चेंज करेगी टोटल। तो हम क्या बोलते हैं कि जो भी जो स्पेसिफिक हीट, मतलब जो हीट दी जा रही है कांस्टेंट वॉल्यूम पर, that heat is only use to change the internal energy. हाँ, तो यहाँ पे क्या लिखा है, डी बाय डी टी। तो एट कांस्टेंट वॉल्यूम ये क्या बन जाएगा, ये हो जाएगा CV is equal to D. E की वैल्यू क्या है मोनोएटॉमिक गैस के लिए, ये है dt, हम यहाँ पे करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री बाय टू, और यहां पर अगर मैं मैंने जो है क्या लिखा हुआ है three by two R T है ना, कैपिटल आर और ये टी। तो अगर मैं इसका डिफरेंशियल कर रहा हूं तो यहाँ पे मुझे सीवी की जो वैल्यू मिल रही है ये वैल्यू है थ्री बाय टू टेम्परेचर रिस्पेक्ट में, तो dt से ये यहाँ पे हट जाएगा, तो कटेगा नहीं, डिफरेंशियल हो जाएगा, तो थ्री बाय टू आर बचा, तो सीवी की वैल्यू आ गई थ्री बाय टू आर। अब यहां पर क्या होता है, यहां पर अगर मुझे for ideal gas, for ideal gas, ideal gas के लिए तो सीपी की वैल्यू क्या है, सीपी की वैल्यू है, देखो आपने पढ़ा है CP minus CV is equal to R, तो CP is equal to CV की वैल्यू है three by two R is equal to R, तो सीपी की वैल्यू कितनी हो जाएगी थ्री बाय टू आर और ये प्लस में थ्री बाय ये आर, तो कितना हो जाएगा फाइव बाय टू आर। तो यहां से अगर आप स्पेसिफिक हीट का रेशियो निकालें, gamma is equal to CP by CV, CP by CV, तो आपको क्या देखने को मिलेगा सीपी बाय सीवी, तो ये देखने को मिल जाएगा कि सीपी की वैल्यू कितनी है five by two R upon में ये कितना है थ्री बाय टू आर, तो gamma is equal to five by R से आर कैंसिल हो जाएगा, five by two into two by three, तो गामा इज इक्वल टू यहां पर हो जाएगा वन पॉइंट सिक्स सिक्स। तो ये मोनोएटॉमिक के लिए हो गया। बात समझ में आ रही है ना। अब इसी तरीके से डायटोमिक के लिए निकालेंगे, एक तो होमवर्क देके जाऊंगा। हाँ, तो देखो जरा आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। नाउ डायटोमिक के लिए निकालना है तो डायटोमिक के लिए कैसे निकालोगे, डायटोमिक के लिए डायटोमिक के लिए। फिर से कांस्टेंट वॉल्यूम पे निकालना है specific heat, dE by dt। तो यहां से जो वैल्यू आएगी सीवी की, ये हो जाएगी d by dt of E की वैल्यू मोनोएटॉमिक के लिए five by two R T, और यहां पर ये सीवी की जो वैल्यू है ये हो जाएगी फाइव बाय टू आर। ठीक, सिमिलरली सिमिलरली सीपी की वैल्यू हो जाएगी सेवन बाय टू आर, क्योंकि हमें पता है कि सीपी माइनस सीवी होता है आर, तो CP is equal to CP minus CV की वैल्यू है फाइव बाय टू आर और ये है आर। तो यहां से सीपी इज इक्वल टू, ये हम इसको ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा फाइव बाय टू आर और ये प्लस का होगा आर, तो CP is equal to seven R by या सेवन बाय टू आर। तो यहां से अगर आप फिर से रेशियो निकालेंगे गामा, तो gamma is the ratio of specific, तो सीपी बाय सीवी निकालेंगे तो ये हो जाएगा आपके पास सेवन बाय टू आर और ये कितना है फाइव बाय टू आर। तो यहां से गामा इज इक्वल टू कितना हो गया seven by two into two by five, तो this is your seven by five क्या आ जाएगा, सेवन बाय फाइव अगर आप डिवाइड करोगे तो वन पॉइंट ये बच जाएगा फोर, तो इसकी वैल्यू गामा की वैल्यू इतनी हो गई। ठीक, अब आपका होमवर्क क्या है, होमवर्क ये है आपका, होमवर्क ये है कि आपको ट्राई एटॉमिक गैस, बोला सर टफ टफ में हमारे लिए छोड़ जा रहे हो, हाँ प्रैक्टिस करके जरूर से बताना। ट्राई एटॉमिक गैस में आपको गामा की वैल्यू निकाल करके मुझे बतानी है। ठीक, लीनियर के लिए बताओ और नॉन लीनियर के लिए बताओ, इतना तो करोगे ना। ट्राई एटॉमिक गैस के लिए गामा की वैल्यू क्या होगी, लीनियर और नॉन लीनियर। चलिए भाई, ठीक नाउ अभी देखो नेक्स्ट हम आ जाते हैं लॉ ऑफ इक्विपार्टीशन। इतना बहुत कुछ समझ लिया आपने। लॉ ऑफ इक्विपार्टीशन की जब हम बात कर रहे हैं तो हमें क्या समझना है कि लॉ ऑफ इक्विपार्टीशन, इक्वी मतलब इक्वल, पार्टीशन मतलब डिवाइड होना। तो जो भी एनर्जी जो मिलती है किसी भी गैस को, उसके मॉलिक्यूल्स को, ये वो पूरी की पूरी काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में एब्जॉर्ब होती है। अब काइनेटिक एनर्जी में अलग अलग डिग्री ऑफ फ्रीडम है, तो इसे मान के चलिए अगर पांच डिग्री ऑफ फ्रीडम है तो जो भी एनर्जी मिल रही है वो पांचों डिग्री ऑफ फ्रीडम में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगी। लॉ ऑफ इक्विपार्टीशन ये कहता है कि जितने भी पार्ट्स में या कहूं कि जितने भी डिग्री ऑफ फ्रीडम है, जितने भी तरीके से एनर्जी जो एब्जॉर्ब हो रही है वो हर एक तरीके में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगी। फॉर एग्जाम्पल जैसे जो एनर्जी है ये एनर्जी ट्रांसलेशन मोशन में एब्जॉर्ब होगी, ये रोटेशनल मोशन में एब्जॉर्ब होगी, और अगर वेरी हाई टेम्परेचर है तो वाइब्रेशनल मोशन में भी एब्जॉर्ब होगी। तो कहा जा रहा है कि जो भी एनर्जी है ये बराबर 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 एनर्जी एब्जॉर्ब होगी, बराबर एनर्जी एब्जॉर्ब होगी। क्लियर है? बराबर एनर्जी अब्जॉर्ब होगी। क्लियर नाउ और average energy associated with each degree of freedom, हर एक डिग्री ऑफ फ्रीडम से कितनी एनर्जी एसोसिएट होगी? Half KB by sorry half KB into T, half KB into T. This is the average kinetic average energy associated with each degree of freedom. Clear? Now आगे बढ़ जाएंगे। अभी देखिए, अब हमें पढ़ना है एक इंपॉर्टेंट सा law, that is Maxwell distribution law. ठीक, this law is for molecular speed. देखिए क्या होता है कि एक कंटेनर में अगर बहुत सारी आ, मतलब बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं, तो ऐसा तो नहीं होता कि सारे मॉलिक्यूल्स एक ही जैसी वेलोसिटी से जो है मूव कर रहे हो। कोई मॉलिक्यूल ऐसे जाएगा, कोई ऐसे जाएगा, कोई ऐसे जाएगा, कोई ऐसे, कोई ऐसे, मतलब अलग अलग वेलोसिटीज के साथ मॉलिक्यूल्स जो है मोशन करते हैं। करते हैं कि नहीं करते? तो भाई, और ये वेलोसिटीज रैंडम होती हैं, बड़ी ही रैंडम होती हैं। तो मैक्सवेल ने एक आध हमें ऐसी चीज बताई कि भाई देखो ऐसा है, रैंडम वेलोसिटी होती है, ठीक है, होती है, लेकिन एक इसमें मोस्ट, मतलब ऐसा भी तो होता है कि बहुत सारी अलग अलग वेलोसिटीज हैं, लेकिन एक आध वेलोसिटी तो ऐसी होगी जो मोस्ट प्रोबेबल है, जिसके चांसेस बहुत ज्यादा होंगे कि रैंडमली हाथ डाल के अगर मैं एक मॉलिक्यूल निकाल लूं उस कंटेनर में से, तो ये कौन सी स्पीड वाला मॉलिक्यूल निकल के आएगा। बात समझ रहे हो? मतलब एक हजार तरह की वेलोसिटीज हैं, लेकिन अगर रैंडमली किसी मॉलिक्यूल को अगर मैं पिक करूं कंटेनर में से, तो वो वाली स्पीड वाला मॉलिक्यूल मिलेगा। ये हमें बताया मैक्सवेल ने। क्लियर है? तो देखो, तो मैक्सवेल ने ये जो उसका डेरिवेशन वगैरह हमारे सिलेबस में नहीं है, हमें सिर्फ इसके कॉन्सेप्ट को जानना है और ग्राफ वगैरह हमसे क्या कहता है इसको समझना है। देखो, इस एक्सिस पर बताया गया कि नम, ये लिखा है, क्या लिखा है मैं पढ़ के सुना देता हूं, number of molecules moving with speed v, और ये कितने मॉलिक्यूल है, एनवी हमने, मतलब ये कुछ नंबर ऑफ मॉलिक्यूल है जो कि we speed से मूव कर रहे हैं। ठीक, और यहां पर क्या बता दे रहा हूं मैं, यहां पर बता दे रहा हूं वेलोसिटी क्या है, ये वेलोसिटी है, वेलोसिटी, या चलो वेलोसिटी नहीं स्पीड मुझे बोलना चाहिए, स्पीड, स्पीड है और इसको मैं v से रिप्रेजेंट कर रहा हूं। ठीक, तो देखो ये ग्राफ हमें ये बताता है कि वैसे तो जो वेलोसिटीज हैं, ये वेलोसिटी नहीं स्पीड बोलना चाहिए मुझे, जो स्पीड है वो अलग अलग होगी। कैसी होगी? अलग अलग होगी। लेकिन आप ये देखें कि कुछ स्पीड ऐसी भी होंगी जिनके चांसेस सबसे ज्यादा होंगे। स्पीड को हम क्या बोलते हैं? देखो जैसे यहां पर आप ये देखें कि ये स्पीड कैसी है, ये मोस्ट प्रोबेबल स्पीड है। कैसी है? मोस्ट प्रोबेबल स्पीड है, जिसकी वैल्यू कहां से कहां लाई कर रही है, इसकी वैल्यू v से लेकर के, जैसे इस पॉइंट पे जो वेलोसिटी v है तो इस पॉइंट पे जो वेलोसिटी मतलब स्पीड जो है थोड़ी सी बढ़ गई होगी, और कितनी हो गई, v प्लस dv हो गई होगी। क्लियर है ना? तो ये जो पॉइंट आप देख रहे हो, आप यहां पर देखो कि ये वाली जो रेंज है, ये वाली जो रेंज है, इस रेंज में सबसे ज्यादा मॉलिक्यूल लाई करते हैं, सबसे ज्यादा। देखो देख रहे हो ये क्या बता रहा है, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल, तो कह रहा है कि इस रेंज में सबसे ज्यादा मॉलिक्यूल्स लाई करते हैं।
ठीक, तो इसको हमने नाम दिया, इसको हमने नाम दे दिया मोस्ट प्रोबेबल स्पीड। क्या नाम दिया? Most probable speed. Most probable speed क्या है? मोस्ट प्रोबेबल स्पीड वो स्पीड है कि जिसके अगर हम मॉलिक्यूल्स को पिक करते हैं तो सबसे ज्यादा चांसेस होते हैं ये वाली स्पीड वाले मॉलिक्यूल्स हमारे निकल के आएंगे। अब आप ये देखो कि भाई ये वाला ग्राफ लेफ्ट में थोड़ा सा रेस्ट्रिक्टेड है, हाँ मतलब इतना ही है, लेकिन राइट साइड में बहुत सारा है, या आप खींचते ही चले जाओ। तो उसका कारण क्या है कि भाई देखो आप इस साइड को आओगे, इस साइड आओगे तो आपको मिलेगा कि मिनिमम वेलोसिटी या मिनिमम स्पीड कितनी है, जीरो। तो मिनिमम की एक रेंज फिक्स है, मिनिमम की रेंज क्या है, फिक्स है, लेकिन मैक्सिमम स्पीड की रेंज फिक्स नहीं है। मैक्सिमम स्पीड कितनी होगी, मिनिमम तो भाई जीरो होगी, है कि नहीं, लेकिन मैक्सिमम तो कुछ भी हो सकती है। हाँ, तो ये जो है, अब अब देखो तो आपको समझ में आ गया कि लेफ्ट में जो ग्राफ है वो कम है, राइट साइड ग्राफ ज्यादा है, इसका भी ये इंपॉर्टेंस है, ठीक। और इस ग्राफ में अगर आप शेडेड, मतलब इस ग्राफ का ये क्या है, इसको आप बोलते हैं number of molecules with speed v, मतलब यहां ये ये वाली एक्सिस बता रही है कि कितने एक्सिस, मतलब ये वाली एक्सिस बता रही है कि इतनी स्पीड से कितने मॉलिक्यूल्स यहां पर मिलेंगे। ये वाली एक्सिस पे हमने बताया नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, ये वाली स्पीड हमने बताया स्पीड। समझ में आ गई बात ना हो तो अभी आप यहां पे समझें कि ये वाला जो कर्व है, कौन सा कर्व, कि number of molecules moving with speed v और और ये स्पीड का जो कर्व है ये हम बताता है कि इस पर्टिकुलर रेंज में कितने मॉलिक्यूल्स मिलने वाले हैं या टोटल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स। चलिए मैं आपको सारी चीज समझाता हूं। तो यहां पर हम अगर एक एक करके पढ़ेंगे तो इसमें क्या लिखा है, in any gas molecule collide with each other, किसी भी गैस में जो मॉलिक्यूल्स होते हैं ये एक दूसरे के साथ कोलाइड करते हैं अलग अलग स्पीड के साथ, ठीक। मैक्सवेल ने एक रिलेशन डिराइव किया, मैथमेटिकल रिलेशन डिराइव करा to find most probable distribution of speed. मतलब ये बहुत सारी स्पीड्स अगर हैं तो उसमें से मोस्ट प्रोबेबल स्पीड कौन सी होगी, मतलब ऐसी स्पीड जिसकी सबसे ज्यादा चांसेस हैं। हाँ नाउ तो इसके लिए हमने एक ग्राफ बनाया। अब इस ग्राफ की कुछ अलग अलग बातें हम जान लेते हैं। पहली बात क्या कि एट एनी टेम्परेचर, किसी भी टेम्परेचर की अगर हम बात करें तो स्पीड जो है जीरो से लेकर के इंफिनिटी तक कहीं भी हो सकती है, कुछ भी वैल्यू हो सकती है, ऐसा कोई फिक्स नहीं है कि इतनी ही होगी, जीरो से इंफिनिटी एनी वैल्यू हो सकती है। नाउ इसके बाद एरिया ऑफ शेडेड रीजन, जो शेडेड रीजन हम बता रहे हैं ये क्या देता है, number of molecule whose velocity lies between v and v plus dv। अगर हम इस शेडेड रीजन की बात कर रहे हैं तो शेडेड रीजन में क्या कौन हमने रिप्रेजेंट करा, इस शेडेड रीजन में हमने रिप्रेजेंट करा है। शेडेड रीजन का अगर हम एरिया निकालेंगे तो area gives number of molecule, area gives total number of molecule within V and V plus dV। अब आपके दिमाग में आ सकता है कि सर यहां पे तो ऑलरेडी लिखा ही हुआ है ना कि ये नंबर ऑफ मॉलिक्यूल है, तो ये लिखा है पर्टिकुलर इस जगह पे, ये लिखा है पर्टिकुलर इस जगह पे कितने मॉलिक्यूल हैं, ये लिखा है पर्टिकुलर स्पीड कितने मॉलिक्यूल हैं, लेकिन इस रेंज में कितने मॉलिक्यूल होंगे हमें इसका एरिया निकाल करके पता पड़ेगा। ठीक ना, अभी देखिए तो the speed of largest fraction of molecule at a given temperature is called most probable speed. हाँ, स्पीड ऑफ लार्जेस्ट फ्रैक्शन, वो बड़े से झुंड की जो स्पीड है, जो मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टिकल्स की जो स्पीड है, है ना, उस स्पीड को हमने बोला मोस्ट प्रोबेबल स्पीड। और ये क्या होता है, it corresponds to the, it corresponds to the peak of curve, peak of curve. और ये कहां मिलेगी आपको, कर्व के पीक पे मिलेगी। Now next क्या है, the distribution is not symmetric about most probable speed. Most probable speed के लेफ्ट में तो आप देख रहे हो कि कम है और राइट में एरिया ज्यादा है, इसका रीजन मैंने आपको बता दिया, इसलिए हमने बोला डिस्ट्रीब्यूशन सिमेट्रिक नहीं है। Area under curve gives the total number of molecule in a given sample of gas. अगर हम इस पूरे का एरिया ऑफ कर्व निकालेंगे तो हमें टोटल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल मिल जाएंगे एक मॉलिक्यूल एक सैंपल में कितने हैं। अब इसमें कुछ छोटी छोटी सी चीजें फॉर्मूले में कहूंगा, इसको आप ध्यान रखेंगे। समझना है कि मैक्सवेल ने अपने हिसाब से आ, मतलब डेरिवेशंस वगैरह करने के बाद ऑब्वियसली बात है कुछ फॉर्मूले को मॉडिफाई करा और अलग अलग टर्म्स में उन फॉर्मूले को लिखा। जैसे कि एवरेज स्पीड का जो फॉर्मूला होता है जनरली हम जानते हैं कि कितना होता है, v is equal to V one plus V two plus V three divided मतलब divided by total number of molecule जो हमने एन लिखा। आरएमएस वैल्यू होती तो हम इसको स्क्वायर वगैरह करके रूट लगा देते। Using Maxwell speed distribution law it can be shown that कि एवरेज स्पीड का जो फॉर्मूला, जो डेरिवेशंस वगैरह आपको नहीं करना है, ये क्या है भाई, ये फॉर्मूला डायरेक्ट याद रखना है, eight R T by pi M. क्या है, eight R T by pi M. अब इस फॉर्मूले को देखो, R T is equal to आप जानते हैं, देखो वन मोल गैस के लिए PV is equal to NRT होता है ना, PV is equal to NRT होता है। हम्म अगर वन मोल गैस है तो पीवी इज इक्वल टू आपने आरटी लिख दिया, तो फॉर्मूला ये बन गया। अब आप ये देखो भाई, अब आप इस m को क्या लिख सकते हो, देख देख के बताना मुझे, m को, इस m को क्या लिख सकते हो, m क्या है, टोटल नंबर ऑफ या टोटल मास ऑफ गैस। तो टोटल मास ऑफ गैस को कैसे बताते हो आप, देखो m is equal to क्या होता है, स्मॉल m into n, ठीक है। अब m is equal to small n को क्या लिखते हो आप, स्मॉल m को लिखते हैं आप कि total number of molecule divide by Avogadro number, ऐसे लिखते हैं हम्म स्मॉल एन को। अब आप समझो कि भाई यहां पर ना, एक मिनट एक मिनट, मुझे ऐसा ऐसा करना चाहिए, चलो मैं ऐसे कर लेता हूं। यहां पे समझो कि ये क्या है कि जो कैपिटल एम है ये टोटल मास है, तो मैंने कहा एक मॉलिक्यूल का मास है स्मॉल एम और इसमें total N number of molecule है, ठीक है, मान लिया। अब आप ये समझिए कि इस capital M is equal to, ये एम के प्लेस पर मैंने एम रखा और ये एन जो है इसके प्लेस पे मैं लिख सकता हूं N into capital N A लिख सकता हूं। अगर एक मोल की बात हो रही है तो मैं यहां पे कैपिटल एम के प्लेस पर एम इंटू एन ए लिख सकता हूं, लिख सकता हूं ना। तो अब आप यहां पे समझिए कि अगर मैं यहां पर कुछ ऐसा करूंगा कि eight R T by pi, इस m के प्लेस पर मैं small m into N A अगर लिखता हूं जो कि एवोगैड्रो नंबर है, तो बहुत सारे समझदार बच्चे जान गए होंगे कि r by N A को हम बोल्ट्जमैन कांस्टेंट लिख सकते हैं और वही हमने किया। तो ये फॉर्मूला इस तरीके से भी निकल के आ गया एवरेज स्पीड का। तो अलग-अलग तरीके से फॉर्मूले निकल के आ सकते हैं, आपको बस मेथड आना चाहिए, आपको बस मेथड आना चाहिए। Eight R T by pi M average speed का फॉर्मूले याद रखेंगे, बाकी सारे फॉर्मूले आप खुद से बना लेंगे। अब देखो इसी तरीके से RMS root mean square value हम इस तरीके से निकालते हैं कि सभी स्क्वायर वैल्यूज का आपने सभी स्क्वायर का मीन निकाला, उसके ऊपर रूट लगा दिया, रूट मीन स्क्वायर वैल्यू हो गया। जबकि अगर हम मैक्सवेल लॉसेस को समझते हैं, डिराइव करते हैं, तो फॉर्मूला निकल के आता है three R T by M. ठीक, अब फिर से चेंजेस वगैरह करेंगे तो ये फॉर्मूला आपको मिल जाएगा। क्लियर है नाउ। इसी तरीके से मोस्ट प्रोबेबल स्पीड निकल के आती है टू आर टी बाय एम, और चेंजेस करने के बाद ये हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं। लेकिन आपको याद रखना है आरएमएस वैल्यू सबसे ज्यादा होती है, उससे छोटी होती है। मतलब अगर हम स्पीड की बात करें, वैल्यूज की बात करें, तो जो आरएमएस वैल्यू है ये सबसे बड़ी है, then average value, then most probable speed की। ठीक, नाउ आपको याद रखना है RMS value is greater than average velocity then most probable velocity या स्पीड मुझे कहना चाहिए। ठीक, तो आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है फ्री फ्री पाथ। अब ये फ्री पाथ क्या होता है समझो, ये हमारा आज के लिए फाइनल टॉपिक है। समझिए जरा, जब दो मॉलिक्यूल कोलाइड करते हैं, जैसे कि ये मॉलिक्यूल ये मॉलिक्यूल से कोलाइड कर रहा है, तो दो ये फर्स्ट ये ये मॉलिक्यूल मान के चलो, ये आया और इस मॉलिक्यूल से कोलाइड करा होगा, तो मैंने यहाँ पे नाम दिया फर्स्ट कोलिजन है। अब फर्स्ट कोलिजन के बाद ये इस मॉलिक्यूल से जाकर के टकराएगा, लेट्स से सेकंड कोलिजन हो गया, ठीक, सेकंड कोलिजन। तो भाई दो कोलिजन के बीच का जो समय होता है उसको बोलते हैं फ्री टाइम। लेकिन दो कोलिजन के बीच का जो पाथ है इसको हमने बोला फ्री पाथ। क्या बोला इसको हमने बोला फ्री पाथ। ठीक है, तो दो सक्सेसिव कोलिजन, सक्सेसिव मतलब चौथे पांचवें कोलिजन के बीच का जो पाथ हो गया उसको आपने बोला फ्री पाथ, पांचवें छठवें कोलिजन के बीच का जो पाथ हो गया उसको आपने बोला फ्री पाथ। और अगर हम इन सभी फ्री पाथ का एवरेज कंसीडर कर लेते हैं तो ये हो जाता है अपने पास मीन फ्री पाथ। क्या हो जाता है? Mean free path. तो मीन फ्री पाथ को हम रिप्रेजेंट करते हैं लैम्डा बार से। तो lambda bar is equal lambda one plus lambda two divided by lambda divide by N. ठीक, चलिए जितने बार भी इसमें कोलिजन वगैरह हुआ है वो सारी चीजें हम कंसीडर करेंगे ना। अभी देखिए, तो expression for mean free path, हमें मीन फ्री पाथ के लिए एक्सप्रेशन मतलब डेरिवेशन करना है कि किस तरीके से आप मीन फ्री पाथ निकालते हैं, एवरेज फ्री पाथ निकालते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें कुछ चीजें यहाँ पर ड्रॉ करनी चाहिए, जैसे कि एक ये हमारे पास सिलेंडर हो जाता है, लेट्स से ये हमारे पास एक सिलेंडर हो गया, तो एक सिलेंडर हो गया, चलो ये हमने ड्रॉ कर दिया, ठीक, और यहाँ पर ये हमारे पास एक सिलेंडर बड़ा सा बनाएंगे, क्यों इस तरह का वो कर रहे हैं अपन। देखो जरा, तो ये मेरे पास एक सिलेंडर बनाता हूँ और यहाँ पर कुछ अजम्पशंस वगैरह हैं, ये मुझे समझने हैं। देखो ये सिलेंडर है, इस सिलेंडर की जो रेडियस है वो d है, कितनी है, d है। और मान के चलो, देखो हमें पता है, और एक पार्टिकल या एक मॉलिक्यूल जो सामने एंटर कर रहा है इसका डायमीटर d है, कितना है, इसका डायमीटर है d, इसका डायमीटर d है। ठीक, अभी हम जानते हैं कि इस इस कंटेनर के अंदर बहुत सारे मॉलिक्यूल्स होंगे, इस कंटेनर के अंदर बहुत सारे मॉलिक्यूल होंगे। अगर सारे ही मॉलिक्यूल इसके अंदर हैं तो भाई ऑब्वियस सी बात है, हर मॉलिक्यूल का डायमीटर अगर मैं d मान रहा हूं और इस तरीके से मॉलिक्यूल इसमें फैले हुए हैं तो सारे मॉलिक्यूल जो अंदर हैं उससे टकराएगा, ऑब्वियस सी बात है, इसमें कोई दो राय है ही नहीं, उससे कोलाइड करेगा, बिल्कुल बहुत सिंपल सी बात है। लेकिन यहां पर क्या है, कुछ मॉलिक्यूल ऐसे भी होंगे जिसका चांस होगा कि वो ना टकराए। तो मान के चलो ये पहली चीज क्या है, दिस इज इमेजिनरी सिलेंडर। ये क्या है, ये इमेजिनरी सिलेंडर है, क्योंकि जो चीज हम करने वाले हैं वो इमेजिनरी सिलेंडर में ही पॉसिबल है। नाउ तो हमने क्या कंसीडर करा कि यहां पर हमारे पास एक मॉलिक्यूल होगा, वो कुछ इस तरीके से होगा, एक मॉलिक्यूल कुछ इस तरीके से होगा, ठीक है। नाउ देखो सवाल यह है कि अगर कुछ मॉलिक्यूल इसके प्रॉपर अंदर है तो टकराएगा ही, ठीक, और प्रॉपर बाहर है तो नहीं टकराएगा, उसमें तो क्लियर है। लेकिन क्लियर किस चीज में नहीं है, क्लियर इस चीज में नहीं है कि अगर थोड़ा अंदर थोड़ा बाहर है तब क्या होगा। तो देखो ऐसे केस में हमें समझना है कि भाई ये कब नहीं कोलाइड करेगा। देखो ये मॉलिक्यूल अंदर आया, ये मॉलिक्यूल अंदर आया और कुछ मॉलिक्यूल यहां पे इस तरीके से होंगे। ये देखो अगर इसकी डिस्टेंस, इसकी d by two distance ये अंदर है, मतलब d by two diameter ये अंदर है, ठीक, तो इसके चांसेस हैं, और ये तो है भाई d। तो भाई अगर अगर ये जो है ये आउटसाइड वाले जो मॉलिक्यूल हैं अगर ये d by two या उससे ज्यादा अंदर होंगे तो ऐसे सभी मॉलिक्यूल से ये वाला मॉलिक्यूल टकराएगा। क्या? अगर सभी मॉलिक्यूल d by two या उससे ज्यादा, देखो d by two होगा फिर भी टच होते हुए जाएगा ना, d by two या उससे ज्यादा अंदर हैं तो कोलिजन होगा, अदरवाइज नहीं। ठीक, ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है ना? अभी समझिए, अब इसमें हम कुछ अजम्पशंस करते हैं कि पहली चीज क्या है, ये मॉलिक्यूल रेस्ट में है, बाकी सारे सिर्फ ये वाला मॉलिक्यूल जो है ये मोशन में है, बाकी सारे मॉलिक्यूल ये किसमें है, रेस्ट में है। ठीक है, और किसी से ये ये सारे के सारे रेस्ट में है ना। अभी समझिए, तो यहां पर क्या होता है कि आपको कुछ चीजें कैलकुलेट करनी है, जैसे कि अगर हमें एवरेज फ्री पाथ निकालना है, मीन फ्री पाथ, तो उसका फॉर्मूला वगैरह मैंने सब कुछ यहाँ पर मेंशन करके रखा है। पहली चीज फॉर्मूला क्या है मीन फ्री पाथ का, distance covered in time t, भाई आपने टाइम टी में कितनी डिस्टेंस कवर कर ली upon total number of collision कितने हो गए इस पर्टिकुलर टाइम में। तो देखो पहले मुझे समझना है कि ये एक्चुअल में मैंने कहा कि लेट से इसमें जो ये पार्टिकल जो जा रहा है, लेट से एवरेज वेलोसिटी के साथ जा रहा है, इसको मैंने क्या लिखा, एवरेज वेलोसिटी, ठीक ना। तो अगर मैं यहां पर एवरेज वेलोसिटी को दिखा रहा हूं तो भाई फॉर्म या एवरेज स्पीड बोलना चाहिए मुझे। देखो तो distance covered in time t, इस टाइम टी में तो मीन फ्री पाथ का फॉर्मूला क्या है, डिस्टेंस कितनी कवर करी इसने अपॉन कितने नंबर ऑफ कोलिजन हुए। ठीक, चलिए तो यहां से अपन को मिल जाएगा फ्री पाथ। जैसे एक जनरल सी बात बोलता हूं मैं, इसने 10 मीटर कवर किया और ये दो बार कवर जो है दो बार ये कोलाइड कर गया, तो एवरेज वैल्यू कितनी आ जाएगी, हमने कहा कि भाई ये पांच पांच मीटर का इसको गैप मिल गया होगा, पांच पांच मीटर ये फ्री दौड़ा होगा, समझ गए। तो इस तरीके से हम निकालते हैं distance in time t upon total number of collision. तो भाई देखो डिस्टेंस का सिंपल सा फॉर्मूला होता है स्पीड इनटू टाइम, हम्म, और नंबर ऑफ कोलिजन का फॉर्मूला जान लो, volume of cylinder swept by molecule, मतलब इसने कितना वॉल्यूम कवर किया है ये मॉलिक्यूल जब आगे दौड़ रहा है तब, और number of molecule per unit volume, इसके एक यूनिट में कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल हैं। तो हमने मान लिया कि इसके एक यूनिट में small n number of molecule है। ठीक, तो देखिए तो यहां से lambda bar is equal to क्या बन जाएगा, लेट से इसकी जो स्पीड है एवरेज स्पीड ये हो गई बी बार। मैंने यहाँ पे सारी चीजें मेंशन करी है, आप ध्यान से देखो पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा। बी बार, ठीक, किस स्पीड से आ रहा है, एवरेज स्पीड से, इंटू टाइम कितना लग रहा है, मैंने कहा टी टाइम इसको लग रहा है, तो v bar into t time यहाँ पे मैंने लगाया ना। अब इसने वॉल्यूम कितना कवर करा होगा, तो वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है एरिया इंटू जो है थर्ड साइड, तो लेट से इसने पाई डी स्क्वायर, ये हो गया एरिया, ठीक। देखो जरा वॉल्यूम स्वेप्ट बाय, देखो सिलेंडर फॉर्मूला क्या होता है, pi r square h, h मतलब क्या है, ये वाली लेंथ, तो ये वाली लेंथ कितनी है, देखो जरा भाई ये वाली लेंथ कितनी है, v bar into t. Length का फॉर्मूला क्या होगा, डिस्टेंस मतलब स्पीड इंटू टाइम, तो v into v bar into t. Now देखिए जरा, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, v बार इंटू टी, ये हो गया एरिया और ये हो गई थर्ड साइड लेंथ, तो यहां से इन दोनों मिला के बनता है वॉल्यूम, ठीक है। नाउ तो आप यहाँ पे समझो, मैं यहां पे बिल्कुल नीचे लिख देता हूं, एरिया है और ये लेंथ है ना। अभी देखो तो इसके बाद यहां पे क्या बना, number of molecule per unit volume, तो इसको हमने लिख दिया स्मॉल एन। तो यहां से वी बार से वी बार कैंसिल हो जाएगा, तो लैम्डा का जो फॉर्मूला जो बन के आया हमारे सामने वो ये आ गया, वी बार टी से वी बार टी कैंसिल, तो one upon pi D square into N. ये हो गया किसका, मीन फ्री पाथ का फॉर्मूला। लेकिन लेकिन जी चलो स्क्रीनशॉट ले लो, इतना आ गया, कितना सिंपल है ना। लेकिन भाग्य को कुछ और ही मंजूर था <laughs> और क्या मंजूर है देखो, but this is mean free path when all molecules are in rest except one. ये जो हमने मीन फ्री पाथ निकाला है ये जब का है, जब सभी मॉलिक्यूल रेस्ट में सिर्फ एक मॉलिक्यूल आगे बढ़ रहा है। तो मैक्सवेल ने इस पे खूब स्टडी करी और पाया कि भाई अगर ये जो अगर हम बाकी सभी मॉलिक्यूल्स को कंसीडर करते हैं इन मोशन, तो जो मॉडिफिकेशन होगा इस फॉर्मूले में वो कुछ इस तरीके से होगा कि जो मीन फ्री पाथ है that will be root two times less than the mean free path when all molecule except one was in rest. तो जब मैक्सवेल ने स्टडी करा तो इस फॉर्मूले को उसने थोड़ा सा मॉडिफाई किया और पाया कि मीन फ्री पाथ जो है जब मॉलिक्यूल रेस्ट में थे उसकी कंपैरिजन में रूट टू टाइम्स कम हो जाता है, मतलब रूट टू टाइम्स का डिवाइड लगा दिया। क्लियर है? तो ये फॉर्मूला जो अपन निकाला है उसमें रूट टू का डिवाइड लगा देंगे तो जो आपका जो अजम्पशन है वो हट जाएगा और सभी मॉलिक्यूल्स को आप मोशन में कंसीडर कर सकते हैं। अब इसी फॉर्मूले को अलग अलग तरीके से लिखने की जिद होती है एक, तो क्या है भाई, डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, total mass upon total volume. तो टोटल मास क्या होता है, m into capital N, number of molecule, volume है तो v का डिवाइड कर दिया। अब m into, ये समझो यहां पे, अब यहां पे समझो, यहां पर एक नई बात है। देखो मैंने आपको क्या बताया है कि number of molecules per unit volume, let's say this is your, if your equation number one, ठीक। तो अब आप यहां पे समझो कि number of molecule per unit volume, तो यहां पर आप ये लिखेंगे कि capital N by V is equal to N, और एन यहां पे हमने क्या माना है, number of molecule per unit volume, तो हमने इसको क्या लिख दिया, एम इंटू एन, ठीक। तो अब आप ये समझो कि यहां पर ये जो स्मॉल एन है इसके प्लेस पर हम क्या लिख सकते हैं, रो बाय एम। इसके बाद क्या होता है कि अगर हम इसी वैल्यू को पुट करते हैं यहाँ पे तो ये मेरे पास लैम्डा बार का मेन फॉर्मूला बन जाएगा। तो एवरेज, तो और बाकी और भी तरीके से हम इस फॉर्मूले को डिराइव कर सकते हैं। तो ये हो गया मीन फ्री पाथ कंप्लीट, ठीक। तो अब आपको मुझे कमेंट सेक्शन में पहले तो होमवर्क का आंसर देना है, होमवर्क, और इसके साथ साथ मुझे कमेंट सेक्शन बताना है कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। नोट्स आपको टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लेने हैं, Abhishek Sahu सर फिजिक्स, ठीक। इसके साथ साथ मैं आपको कमेंट सेक्शन में वेट करूंगा गाइस कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, ये चैप्टर आपको कितना समझ में आया, और मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you so much guys, thanks a lot, see you again in the next video, thank you.